Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Reincarnation of the Strongest Sword God. Chapter 411 to 420। Violet Cloud ने अथर्व की तरह किसी भी आश्चर्यजनक हमले का इस्तेमाल नहीं किया था। इसके बजाय उसने अपने कौशल का उनकी सीमा तक उपयोग किया। शुरू से अंत तक निम्बल स्नेक के पास अपनी तकनीकों का लाभ उठाने का कोई मौका नहीं था। इस पूरे मैच में वायलेट क्लाउड ने व्यावहारिक रूप से उसे अपने हाथ की हथेली में रखा था। मुकाबला तकनीकों के बारे में झाओ युएरू ने यह नहीं सोचा था कि वायलेट क्लाउड खुद ज्यादा मजबूत था। ये अथर्व और वॉर वुल्फ के विपरीत वायलेट क्लाउड की तकनीकें अगम्य स्तर पर नहीं थीं। केवल वायलेट क्लाउड के पास जो कौशल थे वे बहुत शक्तिशाली थे। निम्बले स्नेक की तकनीक बहुत बेहतर होने के बावजूद अंत में वह हार गया। ये अथर्व, क्या वह वास्तव में एक मौलवी है? हालांकि जेंटल स्नो खुश थी, लेकिन वह अविश्वसनीय रूप से उत्सुक भी थी। उसने विश्वास करने से इनकार कर दिया कि एक मौलवी के पास इतने शक्तिशाली कौशल हो सकते हैं। इसके अलावा इसके लुक से वायलेट क्लाउड की मूल विशेषताएं झाओ युएरू की तुलना में काफी अधिक थीं। हाँ और नहीं, अथर्व ने मुस्कुराते हुए कहा। वह अंदाजा लगा सकता था कि अभी जेंटल स्नो के दिमाग में क्या चल रहा है। आपका क्या मतलब है? झाओ युएरू ने अच्छा प्रदर्शन किया। वायलेट पहले से ही टियर शून्य मौलवी से टियर एक हिडन क्लास एस्ट्रोमेंसर में क्लास चेंज हो चुका है। न केवल उसके पास एक मौलवी के अंतर्निहित कौशल हैं, बल्कि उसके पास एक ज्योतिषी के कौशल भी हैं, अथर्व ने धीरे से समझाया। इस बीच उसने निम्बले स्नेक को अभी अभी एक एस्ट्रोमेंसर के टियर एक विरासत कौशल का उपयोग करके हरा दिया। जहां तक उन कौशलों की शक्ति की बात है तो आप उन्हें स्वयं देख चुके हैं। टियर एक क्लास, आप कह रहे हैं कि वायलेट ने पहले ही अपनी टियर एक कक्षा प्राप्त कर ली है। झाओ येरू का छोटा सा मुंह चौड़ा हो गया। उसकी आंखें अविश्वास से भर गईं क्योंकि उसने अथर्व के बगल में खुशी से मुस्कुराती हुई लड़की को देखा। टियर एक क्लास, यह गॉड्स डोमेन के वर्तमान खिलाड़ियों के लिए पूरी तरह से अज्ञात अवधारणा थी। हालांकि एक विशेषज्ञ के रूप में वह जानती थी कि टियर एक वर्ग टियर शून्य वर्ग से अधिक मजबूत था। हालांकि क्लास चेंज क्वेस्ट बोझिल था। यह न केवल समय लेने वाला होगा बल्कि खोज भी काफी कठिन होगी। नतीजतन उसने पहले अपने स्तर पर ध्यान केंद्रित करना चुना था। हालांकि उसने कभी नहीं सोचा था कि टियर शून्य और टियर एक क्लास के बीच इतना बड़ा अंतर होगा। तो यह टियर शून्य खिलाड़ी और टियर एक खिलाड़ी के बीच का अंतर है। जब झाओ युएरू ने सोचा कि कितनी आसानी से वायलेट क्लाउड ने निम्बल स्नेक को हरा दिया था, तो उसका दिल अचानक उसकी क्लास चेंज क्वेस्ट को चुनौती देने के लिए उत्सुक हो गया। इस बीच अथर्व के स्पष्टीकरण को सुनने के बाद जेंटल स्नो को भी एहसास हो गया था। यह कोई आश्चर्य नहीं था कि उनमें से दो केवल बाईस स्तर के थे। यह पता चला कि उन्होंने अपनी कक्षा परिवर्तन खोज को पूरा करने के लिए समय लिया था। जीरो विंग वास्तव में क्राउचिंग टाइगर्स और छिपे हुए ड्रैगन से भरा है। जब उसने वायलेट क्लाउड को देखा तो कोमल हिम ने अंदर की ओर आह भरी। ऐसा लगता है कि ऑरोबोरोस को क्लास चेंज क्वेस्ट को भी चुनौती देने की जरूरत है।
एक टीयर एक वर्ग वास्तव में इतना शक्तिशाली था। अगर जीरो विंग में बड़ी संख्या में टीयर एक खिलाड़ी होते, क्या जीरो विंग को एक कालकोठरी भी मिल सकती है जिस पर वे छापा नहीं मार सके? इस तरह की ताकत से लेवल अप करना भी काफी आसान होगा। इसकी तुलना में वे कालकोठरी को समतल करके और धावा बोलकर केवल अपना समय और प्रयास बर्बाद कर रहे थे। इस समय प्रतियोगिता के पांचों मैच समाप्त हो चुके थे। स्वाभाविक रूप से जेंटल स्नो समग्र विजेता था। जहां तक काओ चेंगहुआ की बात है, हारने वाले की इस समय उसकी आंखें लाल थीं। जैसे ही हत्यारे का गला घोंटने का विचार उसके दिमाग में आया, उसकी नजर फुर्तीले सांप पर पड़ी। अपनी तमाम गणनाओं और षड्यंत्रों के बावजूद उसने कभी यह उम्मीद नहीं की थी कि जिन दो बाहरी लोगों को जेंटल स्नो ने आमंत्रित किया था, वे इतने शक्तिशाली होंगे। हालांकि उनके विचार अब अर्थहीन थे क्योंकि मुख्य देव प्रणाली ने पहले ही अनुबंध की शर्तों को लागू करना शुरू कर दिया था। काओ चेनगुआ का शरीर धीरे धीरे अस्तित्व से बाहर होने लगा क्योंकि मुख्य देव प्रणाली ने उन्हें स्थायी रूप से ईश्वर के डोमेन से निकाल दिया। ऑरोबोरोस के कार्यवाहक गिल्ड लीडर, आभासी गेमिंग दुनिया में एक अपेक्षाकृत प्रभावशाली चरित्र, भगवान के डोमेन में फिर से प्रवेश नहीं कर सका। काओ चेनगुआ का समर्थन किए बिना ब्लैक हार्टेड एरो और हाल ही में पुनर्जीवित निम्बल स्नेक नुकसान में थे। अब से जेंटल स्नो ऑरोबोरोस की गिल्ड लीडर होगी। उनसे निपटना उसके लिए केक का एक टुकड़ा होगा। पछतावे ने फुर्तीला सांप का पेट पलट दिया। चेंगुआ का अनुसरण करता है तो उसका भविष्य निर्धारित हो जाएगा। अभी तक अब जिस तरह फुर्तीला सांप और ब्लैक हार्टेड एरो घबराने लगे, काओ चेनहुआ द्वारा आमंत्रित बाहरी व्यक्ति वॉर वुल्फ खड़ा हो गया और जेंटल स्नो तक चला गया। मिस स्नो, हम फिर मिलेंगे, वॉर वुल्फ ने अभिवादन किया। उसके चेहरे पर एक फीकी मुस्कान थी। क्या आपके पास मेरे साथ कोई व्यवसाय है? कोमल हिम ने कुछ आश्चर्य से पूछा। अतीत में वॉर वुल्फ ने अपने जैसे गिल्ड खिलाड़ियों के प्रति केवल तिरस्कार महसूस किया था, उसके साथ बात करने से भी इनकार कर दिया था। हालांकि अब उन्होंने वास्तव में बातचीत शुरू कर दी थी। यह असामान्य से परे था। यहां तक कि अथर्व भी उत्सुक था कि वॉर वुल्फ को क्या कहना है। ऑरोबोरोस के गिल्ड लीडर बनने के लिए मिस स्नो को बधाई देना चाहता हूं, वॉर वुल्फ ने धीरे से कहा। धन्यवाद, कोमल हिम ने विनम्रता से उत्तर दिया। वॉर वुल्फ नाम के शख्स के संबंध में जेंटल स्नो जरा भी उसके आर पार नहीं देख सकी। इसके अलावा शील्ड योद्धा ने उसे अत्यधिक खतरे का आभास कराया और वह काफी असहज थी। जिसके बाद वॉर वुल्फ ने अथर्व की ओर देखते हुए कहा, मैंने वास्तव में यहाँ एक साथी मार्शल आर्ट व्यवसायी से मिलने की उम्मीद नहीं की थी। हालांकि मैं आपके साथ कुछ चालें चलाना चाहता हूँ, दुर्भाग्य से मैं अभी केवल एक टीयर शून्य वर्ग हूँ। मैं केवल एक बार अपनी टीयर एक पदोन्नति प्राप्त करने के बाद ही आपसे मिल सकता हूँ। हालांकि जाने से पहले मुझे भाई ये अथर्व से कुछ कहना है। यह सबसे अच्छा है अगर आप जीरो विंग को जल्दी से छोड़ दें और खुद को विकसित करने के लिए एक बेहतर गिल्ड की तलाश करें। भाई वॉर वुल्फ, आप क्या कहना चाह रहे हैं? अथर्व ने नहीं सोचा था कि वॉर वुल्फ कोई ऐसा व्यक्ति था जो बकवास करेगा। यह विस्तार में जाना मेरे लिए खतरनाक हो सकता है, लेकिन हाल ही में जीरो विंग ने गॉड्स डोमेन में बहुत अधिक ध्यान आकर्षित किया है। कुछ लोग अब चुपचाप नहीं बैठ सकते और उन्होंने कार्रवाई शुरू कर दी है। क्या आप अंडरवर्ल्ड की बात कर रहे हैं?
नहीं, यहाँ तक कि उन लोगों के साथ डील करने के बारे में सोचकर ही मेरे सिर में दर्द होने लगता है। यदि तुम उनसे छिप सकते हो तो छिपो। अगर जीरो विंग उन्हें उकसाता है तो परिणाम अकल्पनीय होंगे। वॉर वुल्फ बस मुस्कुराया और कमरे से निकलने से पहले अपना सिर हिला दिया। वॉर वुल्फ के जाते हुए फिगर को देखकर अथर्व भ्रमित हो गया। वह यह पता नहीं लगा सका कि जीरो विंग को और किसने निशाना बनाया था। यहाँ तक कि वॉर वुल्फ जैसा विशेषज्ञ भी उनसे डरता था। रहने भी दो। चीजों के बारे में ज्यादा सोचने का कोई मतलब नहीं है। आइए चीजों को वैसे ही लें जैसे वे आते हैं। चूंकि वो इसका पता नहीं लगा सका, अथर्व ने अब इसके बारे में सोचने की जहमत नहीं उठाई। उस मुसीबत की चिंता क्यों करें जो शायद आए ही नहीं। वॉर वुल्फ के जाने के बाद जेंटल स्नो ने निम्बल स्नेक और ब्लैक हार्टेड एरो को ऑरोबोरोस से तुरंत निष्कासित कर दिया था। हालांकि वे दोनों विशेषज्ञ थे, लेकिन कौन जानता था कि वे भविष्य में किस तरह की योजनाएं बनाएंगे। यह फुर्तीले सांप जैसे धूर्त और विश्वासघाती कमीने के लिए विशेष रूप से सच था। बाद में जेंटल स्नो ने अथर्व और वायलेट क्लाउड दोनों को उनकी मदद के लिए पारिश्रमिक के रूप में 30 मिलियन क्रेडिट दिए। वायलेट क्लाउड अपने आभासी बैंक खाते में संख्याओं को देखकर दंग रह गई। यह पहली बार था जब उसने इतनी बड़ी रकम देखी थी। दूसरी ओर अथर्व पैसे पाकर काफी खुश था। इससे उन्हें कुछ समय के लिए गिल्ड के विकास कोष की चिंता नहीं करनी पड़ेगी। चूंकि जेंटल स्नो अभी अभी ऑरोबोरोस की गिल्ड लीडर बन गई थी, उसके पास अब भी ढेर सारी चीजें थीं जिन्हें संभालने की उसे जरूरत थी। अथर्व और वायलेट क्लाउड भी नहीं रुके और उन्होंने अंडरग्राउंड एरिना छोड़ दिया। जिस तरह अथर्व और violet cloud white river city में लौटने वाले थे, उसके संचारक के बजने की आवाज अचानक उसके कानों तक पहुंची। भाई अथर्व, मेरे पास बुरी खबर है। कुछ बड़ा हुआ है, ब्लैकी ने घोषणा की। आराम करना, धीरे करो, अथर्व ने कहा। ब्लैकी शांत होना चाहता था, लेकिन इतनी तीव्र स्थिति में जीवित रहने के बाद वह अपनी घबराहट को रोक नहीं सका। भाई अथर्व, मेरी बात सुनो। व्हाइट रिवर सिटी क्षेत्र में एक उल्कापिंड की बारिश हुई, ब्लैक ने उत्साह से कहा। मूल रूप से सभी ने इसके बारे में कुछ नहीं सोचा। हालांकि व्हाइट रिवर सिटी में अचानक एक सिस्टम नोटिफिकेशन दिखाई दिया, जिसमें कहा गया था कि उल्कापिंड की बौछार ने पूरे व्हाइट फॉग कैनियन को नष्ट कर दिया था, एक लेवल 20 से लेवल 30 का पीस क्षेत्र। व्हाइट फॉग कैनियन के भीतर सभी राक्षस निडर हो गए हैं और हमारे गिल्ड द्वारा उजागर की गई जानकारी के आधार पर इन राक्षसों की आश्चर्यजनक रूप से उच्च ड्रॉप रेट हैं और वे जो ई एक्स पी देते हैं वह भी महत्वपूर्ण है। उसके ऊपर व्हाइट फॉग कैनियन के अंदर एक खंडित तीर्थ दिखाई दिया है। हमें शक्तिशाली राक्षसों के मंदिर के अंदर किसी चीज की रखवाली करने की सूचना मिली। कुछ शक्तिशाली हत्यारे भी एक नजर देखने के लिए घुस गए। उन्होंने पाया कि वास्तव में एक स्तर 25 महान भगवान रैंक राक्षस था जो बर्बाद मंदिर के अंदर गहरे था। वर्तमान में विभिन्न गिल्ड अपने कर्मियों को संगठित कर रहे हैं और लेवल 25 ग्रेट लॉर्ड पर हमला करने की तैयारी कर रहे हैं।
एक महान भगवान एक ऐसा अस्तित्व था जो एक उच्च भगवान से आगे निकल गया। इस तरह के राक्षस स्तर पचास बड़े पैमाने के हेल मॉड तीन डंग में मौजूद नहीं थे। अधिक से अधिक उक्त काल कोठरी का अंतिम मालिक एक उच्च भगवान हो सकता है। फिर भी अब वास्तव में एक महान भगवान प्रकट हुए थे। इसमें कोई संदेह नहीं है कि इसका स्वरूप गिल्ड्स को इसकी ओर आकर्षित करेगा। गॉड्स डोमेन का आयरनक्लाड नियम यह था कि एक राक्षस जितना मजबूत होगा, उसकी बूंदें उतनी ही बेहतर होंगी। ग्रेट लॉर्ड रैंक वाले राक्षसों के लिए बहुत कम से कम वे डार्क बोर्ड आइटम गिरा देंगे। यहाँ तक कि महाकाव्य वस्तुओं के गिरने का अवसर भी हो सकता है। भाई अथर्व, आपको क्या लगता है कि हमें कितने लोगों को भेजना चाहिए? ब्लैकी ने पूछा। आप कह रहे हैं कि एक उल्कापिंड की बौछार ने पूरे व्हाइट फॉग कैनियन को नष्ट कर दिया है। अथर्व की आंखें अचानक चमक उठीं। उत्कृष्ट। ब्लैकी एकवा को सूचित करें और उससे कुछ कर्मचारियों को संगठित करने को कहें। हमें बहुत अधिक की आवश्यकता नहीं है, करीब 500 लोग करेंगे। हालांकि वे सभी मजबूत होने चाहिए। हम बाद में व्हाइट फॉग कैनियन में मिलेंगे। पिछले दिनों व्हाइट रिवर सिटी में उल्कापिंड की बौछार की घटना का मामला अभी भी अथर्व के दिमाग में गहराई से अंकित था। इस घटना के कारण खिलाड़ी लंबे समय तक चलने वाले युद्ध में एक दूसरे से उलझे रहे। चाहे वह स्वतंत्र खिलाड़ी हो या विभिन्न गिल्ड, अगर कोई व्हाइट फॉग कैनियन में पैर रखता है तो वे इस युद्ध में उलझ जाएंगे। हालांकि कौन सा खिलाड़ी व्हाइट फॉग कैनियन के अंदर वस्तुओं के प्रलोभन का विरोध कर सकता है? अतीत में अथर्व भी उस विशेष खजाने के लिए कम से कम एक दर्जन बार मरा था। सही बात है, वह आधा दर्जन बार मरा। यह आधा दर्जन स्तरों को खोने के बराबर था। फिर भी अथर्व ने अभी भी खुद को मैदान में झोंक दिया था। उसने जो कुछ भी किया था वह उपकरण और धन के लिए था। ठीक, मैं तुरंत बहन एकवा से संपर्क करूंगा। ब्लैकी ने फोन काट दिया और जैसा उसने वादा किया था वैसा ही किया। बेशक इतिहास काफी बदल गया है। उल्कापिंड की बौछार इतनी जल्दी हुई है। मुझे इस बार इसका पूरा फायदा उठाना चाहिए। जब अथर्व ने सोचा कि कैसे वह इस जीवन में उल्कापिंड की बौछार के तुरंत बाद व्हाइट फॉग कैनियन में प्रवेश कर सकता है, तो उसका दिल उत्साह से भर गया। अथर्व के पास अभी पैसे की कमी थी। वर्तमान में स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म ने उन्हें एक हजार से अधिक सोने की दैनिक आय प्रदान की। इसके अलावा जब गिल्ड के सदस्यों ने गिल्ड निवास से खोज पूरी की तो उन्हें एक दर्जन या उससे ज्यादा सोना प्राप्त हुआ। कुल मिलाकर यह मोटी कमाई थी। हालांकि स्टार स्ट्रीक ट्रेडिंग फर्म अथर्व से संबंधित नहीं थी। इसके अलावा उनकी खोज में अभी भी तीस हजार सोने की मांग थी। अभी तो उसके पास उसका आधा भी जमा नहीं हुआ था। एक और नोट पर ग्रेट दानव के श्राप से पहले ज्यादा समय नहीं बचा था कि पीड़ित अथर्व प्रभावी होगा। यदि वह तीस हजार सोना इकट्ठा करने और टीयर चार स्थिति टेलीपोर्टेशन स्क्रॉल प्राप्त करने में विफल रहा तो वह अंधेरे की बाइबिल का पता नहीं लगा सका और अभिशाप को दूर नहीं कर सका। यदि वो असफल होता तो अथर्व के पास केवल एक छोर उसका इंतजार कर रहा होता। मौत। मूल रूप से अथर्व ने मजबूत आर्मर किट, मेलांचोलिक स्माइल और अन्य उत्पादित के माध्यम से बाजार का फायदा उठाने और अपनी आय बढ़ाने की योजना बनाई थी। हालांकि अब इसकी जरूरत नहीं थी।
जब तक उसके पास व्हाइट फॉग कैनियन है, तब तक उसकी समस्याएं हल हो जाएंगी। हालांकि उल्कापिंडों की बौछार के कारण बर्बाद तीर्थ की उपस्थिति हुई थी और राक्षसों को व्हाइट फॉग कैनियन में निडर बना दिया था, जिससे उनकी ड्रॉपरेट और एक्सप बहुत बढ़ गया था, कोई भी पहलू वास्तव में महत्वपूर्ण नहीं था। जो चीज सबसे ज्यादा मायने रखती थी वह थी स्टारफायर अयस्क। व्हाइट फॉग कैनियन के नष्ट हो जाने के बाद पूरे क्षेत्र में स्टारफायर अयस्क पाया गया था। स्टारफायर अयस्क अविश्वसनीय रूप से दुर्लभ था और यह केवल उल्कापिंडों के दुर्घटना स्थलों के आसपास ही पाया जा सकता था। स्टारफायर एसेंस को रिफाइंड स्टारफायर से निकाला जा सकता है, अयस्क फोर्जिंग की सफलता दर बढ़ा सकता है। जितना अधिक स्टारफायर एसेंस का उपयोग किया जाएगा, उनकी सफलता दर उतनी ही अधिक होगी। हालांकि डार्क गोल्ड रैंक वाली वस्तुओं और उससे ऊपर की फोर्जिंग करते समय स्टारफायर एसेंस अप्रभावी था, फिर भी यह जालसाजों को विभिन्न सीक्रेट सिल्वर और फाइन गोल्ड उपकरण बनाने की अनुमति दे सकता था। इसलिए स्टारफायर एसेंस बहुत मूल्यवान था। अतीत में स्टारफायर अयस्क का एक टुकड़ा एक चांदी के सिक्के में बिक सकता था, जबकि स्टारफायर एसेंस का एक टुकड़ा चार चांदी के सिक्कों में बिक सकता था। यहां तक कि व्हाइट रिवर सिटी के स्वतंत्र खिलाड़ी भी स्टारफायर ओर के लिए भूखे थे। इस जीवन में अथर्व इस अवसर को हाथ से नहीं जाने देंगे। फिलहाल हर कोई अभी भी बर्बाद मंदिर के महान भगवान पर ध्यान केंद्रित कर रहा था। किसी ने भी स्टारफायर अयस्क की खोज नहीं की थी या यह महसूस नहीं किया था कि इसने ध्वस्त व्हाइट फॉग कैनियन को बिखेर दिया था, अकेले इसके मूल्य को छोड़ दें। इसलिए अथर्व के लिए यह सही मौका था। आधे घंटे बाद अथर्व और violet cloud white fog canyon में पहुंचे। वह परत जो पहले घाटी को छिपाती थी, छिन्न भिन्न हो गई थी। इसके बजाय गड्ढों और आग की लपटों ने क्षेत्र को भर दिया। व्हाइट फॉग कैनियन के केंद्र में एक जीर्णशीर्ण मंदिर। उक्त तीर्थ के आसपास बहुत सारे राक्षस भी गश्त करते थे। अथर्व के आने के बाद उन्होंने पाया कि खिलाड़ियों ने व्हाइट फॉग कैनियन के प्रवेश द्वार के आसपास भीड़ लगा दी थी। हजारों की संख्या में खिलाड़ी थे। हालांकि हालांकि व्हाइट रिवर सिटी के सभी गिल्ड आ गए थे, बहुमत में स्वतंत्र खिलाड़ी शामिल थे। गिल्ड लीडर, हमारी जांच से हमने पाया कि ओवरवेलिंग स्माइल ने 6000 से अधिक सदस्यों को व्हाइट फॉग कैनियन भेजा है, एम्परर्स लाइट ने 2000 से अधिक, हत्यारे के गठबंधन ने 2000 से अधिक खिलाड़ियों को भेजा है और ऑरोबोरोस ने भी 3000 से अधिक खिलाड़ियों को भेजा है। ये सभी खिलाड़ी अभिजात वर्ग के हैं जो 21 और उससे ऊपर के स्तर के हैं। फिर भी हम केवल 500 सदस्यों को अपने साथ लाए हैं। क्या हमारे पास वास्तव में पर्याप्त खिलाड़ी हैं? एक्वा रोज ने चिंतित होकर पूछा। बहुत हो गया। बहुत सारे लोगों का होना जरूरी नहीं कि अच्छी बात हो। इसके अलावा हमारा लक्ष्य अलग है, अथर्व ने कहा। उनके आने से पहले अथर्व ने अपनी गणना खुद की थी। व्हाइट फॉग कैनियन विशेष रूप से बड़ा नहीं था। दुर्घटना स्थल भी संख्या में सीमित थे। उसके मन में जो काम था उसके लिए 500 लोग बिल्कुल सही थे और भेजना जनशक्ति की बर्बादी होगी। क्या हम बर्बाद मंदिर में नहीं जा रहे हैं? एक्वा रोज को बड़ा आश्चर्य हुआ। क्या उन्होंने बर्बाद मंदिर के अंदर महान भगवान पर हमला करने के लिए गिल्ड के शीर्ष लड़ाकों को इकट्ठा नहीं किया था? यह जीरो विंग को लाभ नहीं पहुंचाएगा यदि ओवरवेलिंग स्माइल पहले महान भगवान पर सफलतापूर्वक छापा मारने में कामयाब रहा। वर्तमान में उनके गिल्ड में काफी संख्या में टीयर एक खिलाड़ी भी थे।
जबरदस्त मुस्कान की तुलना में उनके पास महान भगवान पर हमला करने का एक आसान समय होगा। फिर भी यह उनका लक्ष्य नहीं था। एक महान भगवान को इतनी आसानी से कैसे हराया जा सकता है? हम यहाँ केवल लेवल अप करने के लिए हैं। यहाँ तक कि अगर हम स्तर 25 के महान भगवान को हराना चाहते हैं तो कम से कम सभी को 25 या उससे ऊपर होना चाहिए। चूँकि वे इस पर छापा मारना चाहते हैं, बस उन्हें छापा मारने दो, अथर्व हंसे। एक महान भगवान क्या था? एक महान भगवान एक राक्षस था जो केवल 100 मैन हेल मॉड टीम डंग के अंतिम बॉस के रूप में दिखाई देगा। केवल टीयर शून्य खिलाड़ियों के एक समूह के साथ वे संभवतः क्या हासिल करने की उम्मीद कर सकते हैं? यहाँ तक कि अगर वे महान भगवान को लाशों के साथ डुबो देते हैं तो वे जो कीमत चुकाएँगे वह अकल्पनीय होगी। अतीत में कई संघों ने खंडित मंदिर के अंदर स्तर 25 महान भगवान पर हमला करने का प्रयास किया था। हालाँकि कई हजार खिलाड़ियों की मौत के बाद उन्होंने हार मान ली और राक्षस को हराने की उम्मीद छोड़ दी। इसके अलावा उस समय के विभिन्न संघों के बीच में टीयर एक खिलाड़ी भी थे। लेकिन अभी का क्या? उल्कापिंडों की बौछार इस जीवन में बहुत पहले प्रकट हो चुकी थी। वर्तमान में जीरो विंग को छोड़कर किसी भी गिल्ड के पास एक भी टीयर एक खिलाड़ी नहीं था। वे कैसे महान भगवान को हराने वाले थे? जैसे ही अथर्व ने सिस्टम मैप पर स्थानों को चिन्हित किया, अधिक खिलाड़ी व्हाइट फॉग कैनियन में आने लगे। जब अथर्व पहुँचे तो उन्होंने अपना रूप बदलकर ब्लैक फ्लेम कर लिया था। नतीजतन उन्हें असाधारण मात्रा में ध्यान मिला। वाह, क्या वह गिल्ड लीडर ब्लैक फ्लेम नहीं है? वह बहुत शक्तिशाली है। बस उसे देखकर मेरा दिल तेज हो जाता है। यह बहुत अच्छा होगा अगर मैं उससे दोस्ती कर सकूँ। आप पहले आईने में क्यों नहीं देखते? Guild leader black flame Starmoon kingdom में नंबर एक विशेषज्ञ है। उससे अकेले में मिलना एक दुर्लभ अवसर है, उससे दोस्ती करना तो दूर की बात है। निश्चित रूप से वनहिट असुर यहाँ भी है। व्हाइट फॉग कैनियन में चीजें अब और दिलचस्प होंगी। नहीं दुह। व्हाइट रिवर सिटी में जबरदस्त स्माइल का प्रभाव लगातार बढ़ रहा है। अगर zero wing white fog canyon की प्रतियोगिता में कुछ भी हासिल करने में विफल रहता है तो यह व्हाइट रिवर सिटी का हँसी का पात्र बन जाएगा। हालाँकि जबरदस्त मुस्कान ने खिलाड़ियों की एक प्रभावशाली सेना भेज दी है। नजर यहाँ तक कि जबरदस्त स्माइल के ब्रांच लीडर लोन टायरेंट भी दिखाई दिए हैं। घाटी पर एक बड़ा युद्ध छिड़ने वाला है। मैं इस युद्ध को प्रकट होते देखने के लिए विशेष रूप से यहाँ आया हूँ। अथर्व को देखकर कई खिलाड़ी जीरो विंग और जबरदस्त मुस्कान पर चर्चा करने लगे। वर्तमान में व्हाइट रिवर सिटी के आसपास का माहौल हर गुजरते दिन के साथ तेजी से तनावपूर्ण होता जा रहा था। ओवरवेलिंग स्माइल के जीरो विंग को दबाने के स्पष्ट प्रयासों के बावजूद इसने सीधे तौर पर कार्रवाई नहीं की थी। इस प्रकार अब तक इसने केवल जीरो विंग के सदस्यों को शिकार बनाने के लिए विभिन्न भूखंडों को नियोजित किया था। यह ऐसा था मानो ओवरवेलमिंग स्माइल जीरो विंग से हर एक सदस्य को चुराने के लिए तैयार थी। इस बीच अथर्व के गिल्ड ने कार्रवाई करने के कोई संकेत नहीं दिए।
गिल्ड ने केवल यह घोषित किया था कि जीरो विंग से वापस लेने वाले सभी सदस्यों को भविष्य में फिर से गिल्ड में शामिल होने से रोक दिया गया था। वहीं जीरो विंग ने भी अपने भर्ती मानदंड को कम कर दिया। नाजुक संतुलन बनाए रखते हुए दोनों पक्ष अजीब तरह से शांत दिखाई दिए। कोई नहीं जानता था कि ये गिल्ड क्या सोच रहे थे। पर्दे के पीछे एक तूफान आने का हल्का एहसास था। अब जब ये गिल्ड व्हाइट फॉग कैनियन में इकट्ठे हो गए थे, वे दोनों एक दूसरे के लिए हाई अलर्ट पर थे। जब लोन तानाशाह ने अथर्व को देखा तो उसकी आंखें खून से लाल हो गईं क्योंकि उसके शरीर से हत्या का इरादा निकल रहा था। उसने अथर्व को घूर कर देखा जैसे वह आदमी उसका सबसे बड़ा दुश्मन था। कोई भी विशेषज्ञ अकेला अत्याचारी के हत्या के इरादे को महसूस कर सकता था। स्वाभाविक रूप से अथर्व कोई अपवाद नहीं था। गिल्ड लीडर, ऐसा लगता है कि आपके लिए लोन अत्याचारी की नफरत काफी तीव्र है। इस तथ्य के बावजूद कि आपने उसे कई बार मारा है, उसने अपना सबक सीखने से इनकार कर दिया, एक बार रोज खिलखिलाया। वह केवल इस बड़े पैमाने पर कार्य कर सकता है क्योंकि उसके पास भारी मुस्कान है। हम सिर उठाकर उसे फिर से क्यों नहीं मार देते? हम इस अवसर का उपयोग जबरदस्त मुस्कान को नष्ट करने और कुछ तनाव दूर करने के लिए कर सकते हैं, ब्लैकी ने कहा। फायर डांस ने आगे बढ़कर कहा, मैं अकेला ही उसे मारने के लिए काफी होगा। अथर्व, जिन्होंने इस समय खुद को सिस्टम मैप के साथ व्यस्त रखा था, बस मुस्कुराया और कहा, उसे अनदेखा करो। हमारे पास करने के लिए और भी महत्वपूर्ण मामले हैं। फायर डांस आपको विशेष रूप से बहुत कुछ करना है। अथर्व ने अकेला अत्याचारी के बारे में बहुत कम सोचा। एक अथर्व वास्तव में मेपल सिटी और अंडरवर्ल्ड द्वारा नियंत्रित कई आसपास के शहरों में स्थित ओवरवेलमिंग स्माइल शाखा के बारे में चिंतित था। इस समय लोन अत्याचारी के पास खड़ी एक सुंदर और शांत महिला ने उसे धीरे से याद दिलाया, भाई अत्याचारी, हम यहाँ जीरो विंग के साथ युद्ध करने नहीं आए हैं। हमारे लक्ष्य को मत भूलना। इस महिला के शब्दों को सुनकर लोन अत्याचारी ने व्हाइट फॉग कैनियन में प्रवेश करने से पहले अथर्व को एक चकाचौंध कर दी। सुंदर महिला ने फिर अथर्व और अन्य लोगों को देखा। लोन तानाशाह के पीछे जाने से पहले उन्हें एक फीकी मुस्कान भेजी और व्हाइट फॉग कैनियन में 6000 से अधिक खिलाड़ियों की सेना का नेतृत्व किया। मुझे याद है कि पिछली बार मैंने उस महिला को देखा था जब मैंने साउथ वुल्फ को मारा था। मुझे लगता है कि उसे यूलान कहा जाता था। अकेला अत्याचारी इतनी अधीनता से काम करता है, ऐसा लगता है कि उसकी स्थिति काफी अधिक है। स्वाभाविक रूप से अथर्व ने उस महिला पर ध्यान दिया जो उन्हें देखकर मुस्करा रही थी। अनिश्चितता उसकी निगाहों को भर रही थी। अथर्व ने केवल अपने अंतर्ज्ञान के कारण यूलान पर ध्यान दिया था। वह महिला से खतरे की अवर्णनीय भावना महसूस कर सकता था। योलन का निरीक्षण करने के लिए सर्वज्ञ आंखों का उपयोग करने के बाद अथर्व ने पाया कि महिला केवल एक स्तर चौबीस स्तर शून्य बुलाने वाली थी। उसके बारे में कुछ खास नहीं था। अथर्व को अपने अंतर्ज्ञान पर संदेह होने लगा। जबरदस्त मुस्कान के घाटी में प्रवेश करने के बाद अन्य संघों ने तुरंत पीछा किया। केवल अथर्व और अन्य लोग प्रवेश द्वार पर रुके रहे। गिल्ड लीडर, जबरदस्त मुस्कान, सम्राट का प्रकाश और हत्यारे का गठबंधन पहले ही प्रवेश कर चुका है।
क्या हम अभी तक अंदर नहीं जा रहे हैं? गिल्ड के व्हाइट फॉग कैनियन में प्रवेश करने के बाद गिल्ड को देखते हुए एक्वा रोज ने पूछा। थोड़ी देर में। मैं जल्द ही समाप्त हो जाऊँगा, अथर्व ने इत्मीनान से जवाब दिया। व्हाइट फॉग कैनियन लेवल 20 से लेवल 30 ग्राइंडिंग एरिया था। या यूँ कहें, यह मूल रूप से किया गया था। हालाँकि उल्कापिंड की बौछार के बाद अंदर के राक्षस निडर हो गए थे और उनसे निपटना कहीं अधिक कठिन हो गया था। कम से कम व्हाइट फॉग कैनियन अब स्तर 20 के आसपास के सामान्य खिलाड़ियों के लिए उपयुक्त नहीं था। जब एक निडर राज्य में राक्षसों की क्षति और हमले की गति में न्यूनतम 30 परसेंट की वृद्धि होगी। इस वृद्धि के साथ एक सामान्य राक्षस के पास एक संभ्रांत राक्षस की युद्ध शक्ति होगी और इसी तरह। हालाँकि यह केवल शुरुआत थी। जैसे जैसे समय बीतता गया, व्हाइट फॉग कैनियन के भीतर के राक्षस भी मज़बूत और अधिक संख्या में बढ़ते गए। जल्द ही घाटी के अंदर के सबसे कमज़ोर राक्षस भी एलीट बन जाएँगे, जबकि अधिकांश राक्षस स्पेशल एलीट होंगे। इसमें काफ़ी संख्या में सरदार और लॉर्ड भी होंगे। इसके अलावा, ये सभी राक्षस एक निडर राज्य में भी प्रवेश कर चुके होंगे। यह सोचकर ही मेरे रोंगटे खड़े हो गए। उल्का पिंडों की बौछार के बाद से कितने समय के बाद अथर्व निश्चित रूप से कह सकता था कि व्हाइट फॉग कैनियन के अंदर अब कोई आम राक्षस नहीं थे। बहुत कम से कम कैनियन के अंदर के राक्षस एलीट होंगे। इसके अलावा राक्षस समूहों में चले जाते हैं और बहुत तेज़ी से प्रतिक्रिया करते हैं। घाटी के अंदर कई खतरे वाले स्थान भी होंगे। इस बीच व्हाइट फॉग कैनियन का मुख्य क्षेत्र अपने लिए बोलता है। बिना तैयारी के जल्दबाजी के परिणाम स्पष्ट थे। वर्तमान में व्हाइट फॉग कैनियन में प्रवेश करने की आधार रेखा लेवल 20 टियर एक या लेवल 30 टियर शून्य के आसपास थी। हालाँकि खिलाड़ी बड़ी संख्या में जाकर अपने अवसरों में सुधार कर सकते थे, फिर भी यह घाटी काफ़ी खतरनाक थी। इसलिए अथर्व ने अतीत की अपनी यादों के आधार पर व्हाइट फॉग कैनियन का एक नया नक्शा तैयार किया था। नए मानचित्र पर उन्होंने उन स्थानों को इंगित करना सुनिश्चित किया था जिनसे उन्हें बचने की आवश्यकता थी। उन्होंने कुछ खनन स्थलों और खतरे के स्थानों को भी चिन्हित किया था। हालाँकि यह एक समय लेने वाला कार्य था, लेकिन यह नया नक्शा निर्विवाद रूप से उनके गिल्ड सदस्यों को हुए नुकसान को कम करेगा। मिनट रेंगते रहे। जबकि अथर्व व्हाइट फॉग कैनियन को याद करने की कोशिश में व्यस्त थे, एक दर्जन से अधिक मिनट बीत चुके थे जब स्वतंत्र खिलाड़ियों की भीड़ और गिल्ड्स ने व्हाइट फॉग कैनियन में प्रवेश किया था। अचानक जीरो विंग के सदस्य, जो घाटी के प्रवेश द्वार पर चुपचाप प्रतीक्षा कर रहे थे, ने कई खिलाड़ियों को घाटी से बाहर निकलते देखा। ये खिलाड़ी दयनीय दिखे। वे दो और तीन की पार्टियों में चले गए। जीरो विंग के खिलाड़ियों को देखने के लिए एक भी पूरी पार्टी पास नहीं हुई। अपनी जिज्ञासा को शांत करने में असमर्थ ब्लैकी उसके पास गया और पूछा, तुम लोगों को क्या हुआ? आपको अंदर गए अभी लगभग दस मिनट ही हुए हैं। आप लोग इतनी जल्दी इतनी बुरी हालत में कैसे आ गए? इन खिलाड़ियों के पास अपेक्षाकृत शक्तिशाली उपकरण थे। वे कम से कम कांस्य उपकरण में पूरी तरह से तैयार थे। तार्किक रूप से इस तरह की क्षमता वाली पार्टी को स्तर 22 या 23 विशेष अभिजात वर्ग से निपटने में कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। फिर भी इन सभी दलों ने अपने कम से कम आधे सदस्यों को खो दिया था। तुम क्या जानते हो? व्हाइट फॉग कैनियन के अंदर के राक्षस सभी निडर एलीट हैं।
यहाँ तक कि हमारा लेवल 21 शील्ड वॉरियर भी अधिक से अधिक एक दर्जन हिट ही ले सका। एक का सामना करना काफी कठिन था। फिर भी किसी कारण से वहां के राक्षस कम से कम तीन के समूह में चलते हैं। उनके पास बड़े पैमाने पर एग्रो रेंज भी है, इसलिए उन्हें खींचना आसान है। बहुतों ने पार्टिसिपाया किया था और हम बड़ी मुश्किल से बच निकले थे। जब तक हम कम से कम 25 के स्तर तक नहीं पहुंच जाते, तब तक हमने कहीं और स्तर तय करने का फैसला किया है। इस समय उसका दिल अभी भी कांप रहा था जब उसने संभ्रांत राक्षसों के उन समूहों के बारे में सोचा। इन स्वतंत्र खिलाड़ियों की बात सुनकर जीरो विंग का हर सदस्य हंस पड़ा। अंत में स्वतंत्र खिलाड़ियों ने केवल इतना ही किया। यहां तक कि छह, दो या तीन अभिजात वर्ग की पार्टी के साथ भी उनके लिए बहुत अधिक था। वे सचमुच कमजोर थे। गिल्ड लीडर बहुत सतर्क हो रहा है। एक स्वतंत्र पार्टी की ताकत हमारी तुलना में कैसे हो सकती है? अब जबकि जबरदस्त मुस्कान ने नेतृत्व कर लिया है, तो क्या वे हरामी दावा नहीं करेंगे कि महान भगवान ने मार डाला? यह संभव नहीं होना चाहिए। यह एक महान भगवान है। ओवरवेलिंग स्माइल ने इसके लिए 6000 से अधिक सदस्यों को भेजा है और वे सभी कुलीन हैं। एक महान भगवान को मारना उनके लिए बच्चों का खेल होना चाहिए। वास्तव में भले ही एक महान भगवान बहुत शक्तिशाली है, 6000 खिलाड़ियों के साथ वे इसे मौत के घाट उतार सकते हैं। मैं वास्तव में समझ नहीं पा रहा हूं कि गिल्ड लीडर क्या सोच रहा है। सब आ चुके हैं, फिर भी हम यहीं खड़े हैं। जब तक हम प्रवेश करते हैं तब तक कौन जानता है कि अन्य गिल्ड पहले से ही कितने संभ्रांत राक्षसों को मार चुके होंगे। आखिर हम यहां क्यों हैं? जबकि जीरो विंग के सदस्यों ने अथर्व के दृष्टिकोण के बारे में बड़बड़ाया, कई सौ खिलाड़ियों की एक टीम ने व्हाइट फॉग कैनियन छोड़ दिया। इन खिलाड़ियों के उपकरण एक समान दिखते थे और वे सभी अपनी छाती पर एक ही गिल्ड प्रतीक पहनते थे। वे स्पष्ट रूप से एक गिल्ड टीम थे। इन लोगों के साथ क्या हो रहा है? जीरो विंग की भीड़ इस गिल्ड टीम के सदस्यों को देखकर उत्सुक हो गई। इन खिलाड़ियों के भावों को देखकर शर्म आ रही थी। जिसके बाद व्हाइट फॉग कैनियन से खिलाड़ियों की एक और बड़ी लहर निकली। ये खिलाड़ी भी एक गिल्ड से संबंधित थे। हालांकि दूसरी गिल्ड टीम में पहले की तुलना में कहीं अधिक सदस्य थे। इसके अलावा धीरे धीरे घाटी से बाहर निकलने के बजाय ये खिलाड़ी घबराहट में भागे। इस दृश्य ने घाटी के प्रवेश द्वार पर प्रतीक्षा कर रहे जीरो विंग के सदस्यों को पूरी तरह से भ्रमित कर दिया। क्या ये लोग पागल हो गए थे? रुकना, उनके पीछे कुछ है। ईगल आइज स्किल वाले जीरो विंग के लेवल 22 रेंजर्स में से एक ने कहा। जीरो विंग के सभी लोगों ने फिर अपनी निगाहें घुमाई और जो कुछ उन्होंने देखा उससे वे तुरंत स्तब्ध रह गए। पहले दूर होने के कारण साफ नजर नहीं आ रहा था। अब जब यह उनके पास आ गया था, वे अंत में इसे देख सकते थे। उन्मत्त रूप से दौड़ते खिलाड़ियों के पीछे हजारों क्रिम्सनाइट बैटल मंकी उनके पीछे पीछे दौड़ पड़े। इन खून के प्यासे बंदरों ने उन्मादी दहाड़ जारी की क्योंकि उन्होंने सुनामी की तरह भागने वाले खिलाड़ियों पर आरोप लगाया, उनके रास्ते में सब कुछ भस्म कर दिया। Crimsonite battle monkeys elite rank स्तर 22, एचपी सोलह हजार बटा सोलह हजार। हालांकि इन क्रिम्सनाइट बैटल मंकीज में बहुत अधिक एचपी नहीं था, खिलाड़ियों की तुलना में उनके शरीर आधे आकार में बड़े थे। न केवल वे फुर्तीले और शक्तिशाली थे, बल्कि उनके पास स्वाभाविक रूप से लंबी भुजाएं भी थीं।
इसके अलावा वे हथियारों को चलाते थे और इन हथियारों का उपयोग करने में भी उतने ही सक्षम थे जितने कि खिलाड़ी। इस राक्षस को हराना आसान नहीं होगा। इस बीच इन हजारों क्रिम्सनाइड बैटल मंकीज के बीच कुछ बड़े आर्मर्ड बैटल मंकीज भी थे। ये आर्मर्ड बैटल मंकीज निशानों से ढके हुए थे, जो उनके द्वारा लड़ी गई कई लड़ाइयों का एक वसीयतनामा था। एलिट रैंक वाले क्रिम्सनाइड बैटल मंकीज की तुलना में आर्मर्ड बैटल मंकीज ज्यादा मजबूत थे। यह सिर्फ उनके विशेष अभिजात वर्ग के रैंक के कारण नहीं था, बल्कि उनकी मुकाबला तकनीकों के कारण और भी अधिक था, जो सामान्य खिलाड़ियों की तुलना में कहीं बेहतर थे। बख्तरबंद युद्ध बंदर, विशेष अभिजात वर्ग, स्तर चौबीस, एचपी चौवन हजार बटा चौवन हजार। इसके अलावा जब भी बैटल मंकीज का ज्वार भागने वाले खिलाड़ियों में से कुछ को पकड़ लेता है तो वे केवल तीन से पांच के समूहों में खिलाड़ियों को मौत के घाट उतार देते हैं। हर बैटल मंकी हमला करने के लिए नहीं रुकेगा। हालांकि उन्मादी ये युद्ध बंदर बुद्धि और संगठन के साथ लड़े। अधिक खिलाड़ी मरते रहे। मुझे बचाओ, कृपया मुझे बचाओ, मैं जान से हाथ नहीं धोना चाहता हूं। बैटल मंकीज द्वारा पकड़े जाने पर कई खिलाड़ी चिल्ला उठे। विरोध करने पर उनमें से ज्यादातर भूल गए थे कि यह कैसे करना है। गॉड्स डोमेन के खिलाड़ियों ने पहले कभी इस तरह के भयानक वध का अनुभव नहीं किया था और उनके पैर लंबे समय से डर से लंगड़ा रहे थे। इस समय केवल मजबूत दिल वाले ही दौड़ते रहे, जबकि कमजोर इच्छा शक्ति वाले खिलाड़ी राक्षस सुनामी के नीचे मर गए थे। हालांकि भागने वाले कुछ खिलाड़ी भी हमला कर रहे थे क्योंकि वे भाग रहे थे, बस बहुत सारे बैटल मंकी थे। प्रतिशोध एक प्रचंड आग में एक कप पानी डालने से अलग नहीं था। थोड़े ही क्षण के बाद सौ से अधिक खिलाड़ी मर चुके थे। अंत में व्हाइट फॉग कैनियन से बचने वाले खिलाड़ियों की संख्या पाँच सौ से कम थी। इन खिलाड़ियों ने गिल्ड टीम को भी फंसाया था जो उनके सामने भाग गई थी, जिससे बाद में सौ से अधिक खिलाड़ियों का एक और नुकसान हुआ। नरसंहार को देखने के बाद जीरो विंग के निष्क्रिय सदस्य स्तब्ध रह गए। भयानक थे ये बैटल मंकी। क्या ये वास्तव में राक्षस हैं? यह सवाल सबके दिलों में घर कर गया। युद्ध के बंदरों ने उन राक्षसों से पूरी तरह से अलग व्यवहार किया था जिन्हें उन्होंने पहले देखा था और लड़ा था। इन राक्षसों से लड़ना अब पीसना नहीं था, बल्कि यह पूर्ण विकसित युद्ध की तरह अधिक दिखाई दे रहा था। इस समय जीरो विंग के सदस्य, जिन्होंने पहले अथर्व के फैसले के बारे में शिकायत की थी, चुप हो गए। अब उन्होंने केवल अथर्व के पूर्व विचार की प्रशंसा की। यदि उन्होंने इस दृश्य को नहीं देखा होता और मूर्खतापूर्ण तरीके से व्हाइट फॉग कैनियन में प्रवेश कर लिया होता, तो यह बहुत संभव था कि उन खिलाड़ियों के समान भाग्य का सामना करना पड़ता। गिल्ड के अन्य सदस्यों के लिए वे अब और भी अधिक श्रद्धा के साथ अथर्व को देखते थे। जबकि जीरो विंग की भीड़ प्रवेश द्वार के आसपास घूमती रही, एक के बाद एक गिल्ड टीम घाटी से भाग गई। जहां तक स्वतंत्र पार्टियों का सवाल है, बहुत कम लोग बच निकलने में कामयाब हुए थे क्योंकि व्यावहारिक रूप से वे सभी घाटी के भीतर ही मर गए थे। व्हाइट फॉग कैनियन को कीमती पीसने की जगह कहने के बजाय यह एक विशाल मांस की चक्की की तरह था। ठीक है, चलो पार्टी में शामिल होते हैं, अथर्व ने अपना नक्शा तैयार करने के बाद कहा। फिर उन्होंने टीम चैट में कहा, आपने खुद के लिए विभिन्न गिल्ड टीमों को देखा है जो बच गए हैं। उन अधिकांश गिल्ड टीमों में हमसे अधिक सदस्य हैं।
हालाँकि जैसा कि आप देख सकते हैं, उनमें से केवल आधे ही जीवित बच पाए। आप स्वयं कल्पना कर सकते हैं कि व्हाइट फॉग कैनियन कितना खतरनाक है, इसलिए मुझे उम्मीद है कि हर कोई आपको दी गई आज्ञाओं का पालन करेगा। कोई भी मनमानी कार्रवाई न करें। अगर कोई उनके आदेशों का उल्लंघन करता है तो मैं आपसे व्यक्तिगत रूप से निपटूँगा। भीड़ अनजाने में अथर्व के शब्दों को सुनकर कांप उठी। चूँकि किसी के पास कोई मुद्दा नहीं है, इसलिए पहले से व्यवस्थित किए गए समूहों और संरचनाओं के साथ खड़े रहें, अथर्व ने सिर हिलाया और कहा, चलो अंदर चलते हैं। उल्का पिंड की बौछार के बाद व्हाइट फॉग कैनियन पीस क्षेत्र नहीं रह गया था। यह सुपर लार्ज स्केल डंगन जैसा था। स्टारफायर अयस्क प्राप्त करना कोई आसान काम नहीं होगा। राक्षसों को कुचलने के बजाय वे घाटी के अंदर युद्ध छेड़ने वाले थे। नक्शे के हर कोने में खतरा मंडरा रहा था। कैनियन के अंदर उन्हें बैटल मंकीज की तलाश करने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि बैटल मंकीज लंबे समय से उन पर घात लगाने के लिए तैयार थे। इसलिए उन्हें घाटी के अंदर सतर्क रहने की जरूरत थी। गठन अथर्व ने टीम के चारों ओर बिखरे हुए एमटी का आयोजन किया था, जबकि समूह के केंद्र में हीलर और रेंज्ड क्लास सुरक्षित थे। हत्यारों के रूप में उन्हें आगे स्काउट करने के लिए भेजा गया था, किसी भी गतिविधि की रिपोर्ट करने के लिए ताकि वे एक घात से बच सकें। अथर्व के नेतृत्व में जीरो विंग की टीम जल्दी से व्हाइट फॉग कैनियन के आंतरिक क्षेत्र में पहुँच गई। इस अवधि के दौरान सभी ने कई लड़ाइयों का अनुभव किया था और जिन युद्ध बंदरों को उन्होंने मारा था उनकी संख्या एक हजार से अधिक थी। परिणामस्वरूप सभी के अनुभव बार महत्वपूर्ण रूप से बढ़ गए। उन्होंने बहुत सारे स्तर बीस और उससे ऊपर के कांस्य उपकरण और सामग्री भी प्राप्त की थी। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पूरी यात्रा के दौरान टीम को कोई हताहत नहीं हुआ था। इस स्थिति के कारण सभी का अथर्व के प्रति सम्मान एक बार फिर बढ़ गया। पहले हर कोई बस अथर्व को प्रभावशाली ताकत वाला व्यक्ति मानता था। उन्होंने कभी भी उनसे एक श्रेष्ठ नेता होने की उम्मीद नहीं की थी। अचानक फायर डांस, जो पास के एक पेड़ में स्टील्थ में था, ने टीम चैट में बताया, गिल्ड लीडर, लगभग 300 बैटल मंकी का एक समूह वर्तमान में टीम के बाईं ओर से आ रहा है। लगभग 30 सेकंड में संपर्क करें। गिल्ड लीडर, लगभग 400 क्रिम्सनाइट बैटल मंकी का एक समूह पीछे से आता है। उनके साथ लगभग एक दर्जन बख्तरबंद युद्धक बंदर भी हैं। वे मोटे तौर पर एक मिनट में टीम के वर्तमान स्थान पर पहुँच जाएँगे, पाँच दानव जनरलों में से एक फ्लाइंग शैडो ने बताया। ये दोनों खबरें पाकर सभी का दिल कांप उठा। पिछले हमले जिनका उन्होंने सामना किया था वे केवल एक ही दिशा से आए थे। अब ये बैटल मंकी एक पिंसर अटैक की शुरुआत कर रहे थे। इतना ही नहीं, उनकी संख्या पहले की तुलना में कहीं अधिक थी। पिछले घात में केवल सौ या इतने ही बैटल मंकी शामिल थे। अब उन्हें लगभग सात सौ की कुल संख्या का सामना करना पड़ा। उनकी संख्या बहुत अधिक थी। निश्चित रूप से पर्याप्त जो आना था वह आ गया। अथर्व ने चुपचाप व्हाइट फॉग कैनियन के सिस्टम मैप की जाँच की। बैटल मंकीज के पिंसर हमले से वह जरा सा भी हैरान नहीं था, वह चमकते हुए मुस्कुरा रहा था। व्हाइट फॉग कैनियन एक कालकोठरी की तरह था। इस पर छापा मारने की एक उचित रणनीति थी।
अथर्व अपने पिछले जीवन में जो ज्ञान था, उसके साथ घाटी के चारों ओर अपनी पार्टी का स्वतंत्र रूप से नेतृत्व करने में सक्षम था। उन्होंने जो अनुभव हासिल किया था, उससे उनकी मौजूदा पार्टी का नेतृत्व करना आसान होगा। अतीत की तुलना में वर्तमान व्हाइट फॉग कैनियन व्यावहारिक रूप से बच्चों का खेल था। उस समय न केवल अथर्व की पार्टी को बैटल मंकीज से निपटने की आवश्यकता थी, बल्कि उन्हें अन्य खिलाड़ियों के चुपके हमलों और लूट से भी निपटना था। यह विशेष रूप से मामला था जब उन्हें प्रमुख संघों के उच्चस्तरीय अवरोधन का सामना करना पड़ा। युद्ध के बंदरों की तुलना में इन विरोधियों से निपटना कहीं अधिक कठिन था। वर्तमान में अथर्व के अलावा व्हाइट रिवर सिटी में कोई और नहीं जानता था कि व्हाइट फॉग कैनियन में स्टारफायर अयस्क सबसे मूल्यवान वस्तु थी। इसलिए अथर्व के लिए भाग्य बनाने का यह सही मौका था। कोई भी स्टारफायर अयस्क के खनन की जहमत नहीं उठाएगा, इसलिए उसके मुठभेड़ प्रतियोगिता की संभावना शून्य थी। व्हाइट फॉग कैनियन में सभी स्टारफायर अयस्क अथर्व के लेने के लिए स्वतंत्र थे। यदि यह अतीत में होता तो उसे केवल अपने सपनों में ही ऐसा अवसर मिलता। अथर्व ने टीम चैट के माध्यम से आदेश दिया, हर कोई आगे संकरी खाई की ओर दौड़े। कोला, आपका एंटी समूह कंठ के प्रवेश द्वार को अवरुद्ध करने के लिए जिम्मेदार होगा। अन्य एमटी उन्हें किसी भी समय बदलने के लिए तैयार रहें। अथर्व ने पहले से ही हर उस स्थिति पर विचार कर लिया था जिसका वे यहाँ अपने रास्ते में सामना कर सकते थे। अथर्व को अपने हाथ के पिछले हिस्से की तरह व्हाइट फॉग कैनियन की स्थलाकृति भी पता थी। एक क्षण बाद जीरो विंग की 500 की टीम ने कंठ में प्रवेश किया। इस बीच गार्जियन नाइट कोला चौदह अन्य एमटी के साथ व्हाइट फॉग कैनियन के आंतरिक क्षेत्र में प्रवेश द्वार को बंद कर दिया। कोई भी या कोई भी चीज जो पार करना चाहता है, उसे पहले इन पंद्रह एमटी को पार करना होगा। सबसे पहले जीरो विंग के सदस्य अभी भी युद्ध बंदरों की सेना के बारे में चिंतित थे। हालांकि अथर्व के सैनिकों को युद्धाभ्यास करते देखने के बाद उन्होंने राहत की सांस ली। उन्होंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि इस घाटी में इस तरह के रणनीतिक इलाके होंगे। इतने संकरे इलाके में बैटल मंकी अपनी संख्या का फायदा नहीं उठा सके। इसके अलावा इस सेटअप के साथ उन्हें पिनर हमले के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं थी, उन्हें केवल एक स्थान पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता थी। हर किसी के बचाव के लिए तैयार होने के तुरंत बाद लगभग 300 क्रिम्सनाइट बैटल मंकी की पहली लहर उनकी एमटी दीवार से टकरा गई। प्राचीन युद्ध के मैदानों पर घुड़सवार सेना की तरह दुश्मन भगदड़ ने जमीन तक को हिला दिया। घाटी भर में गूंजती बंदरों की रक्तपिपासु दहाड़ ने सभी के दिलों को झकझोर कर रख दिया। पहले से ही एक दर्जन से अधिक लड़ाइयों का अनुभव करने के बावजूद जीरो विंग के अभिजात वर्ग अभी भी घबराए हुए हैं। पिछली लड़ाइयों की तुलना में यह पूरी तरह से अलग स्तर पर था। क्रिम्सनाइट बैटल मंकीज उन दुश्मनों की तुलना में अधिक संगठित दिखाई दिए जिनका उन्होंने पहले सामना किया था। ये बैटल मंकी भी ज्यादा भयंकर लग रहे थे, बैटल मंकी से मिलते जुलते थे जिन्हें उन्होंने व्हाइट फॉग कैनियन के प्रवेश द्वार पर देखा था। गिल्ड लीडर, ये क्रिम्सनाइट बैटल मंकी अजीब लगते हैं। मुझे लगता है कि न केवल वे अधिक संगठित हुए हैं, बल्कि वे पहले से अधिक मजबूत भी हुए हैं।
एक्वा रोज थोड़ा भौहें। आंतरिक रूप से वह चिंतित थी कि कोला और अन्य राक्षसों की इस लहर को रोकने में सक्षम नहीं हो सकते। बेशक क्रिम्सनाइट बैटल मंकीज जो हमने पहले लड़े थे, वे केवल वॉशआउट थे। इस बीच अभी हम जिनका सामना करने वाले हैं, वे विजेता हैं, इसलिए स्वाभाविक रूप से वे बहुत मज़बूत हैं, अथर्व ने समझाया और सिर हिलाया। इसके अलावा इन क्रिम्सनाइट बैटल बंदरों की पीठ पर एक वारचीफ है। वहाँ देखो। जैसा उसने कहा, अथर्व ने कंठ के बाहर एक बड़े पेड़ की ओर इशारा किया। बड़े पेड़ में खड़ा एक छोटा सा बैटल मंकी था जो ठीक काले चमड़े के कवच में ढका हुआ था। बैटल मंकी वॉरचीफ, सरदार रैंक। स्तर 25 एचपी 140 शून्य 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 एक सौ चालीस शून्य शून्य शून्य। बैटल मंकी वॉरचीफ के पास वॉरचीफ का ऑरा था, जिससे आसपास के क्रिम्सनाइट बैटल मंकी की विशेषताओं में 10 परसेंट की वृद्धि हुई। एक साधारण एमटी इन संभ्रांत रैंक वाले क्रिम्सनाइट बैटल बंदरों के हमलों का सामना नहीं कर सका। लेवल 21 के आसपास के टियर शून्य एंटी के लिए जीवित रहना असंभव था। इसलिए ऐसी राक्षस सेनाओं के मिलने पर विभिन्न गिल्डों का नरसंहार किया गया था। क्रिम्सनाइट बैटल बंदरों को उनकी ओर बढ़ते देख अथर्व ने जल्दी से कहा, सभी मौलवियों, एंटी पर पवित्र ढालें डाली। ओरेकल्स, प्रेयर बैरियर का उपयोग करें। कोला, गार्जियन ऑरा को सक्रिय करें। तत्काल फ्रंटलाइन पर गार्डियन नाइट्स और शील्ड वॉरियर्स प्रत्येक को मौलवियों से एक पवित्र शील्ड प्राप्त हुई, ढाल बड़ी मात्रा में क्षति को अवशोषित करने में सक्षम थी। साथ ही उनके सामने प्रेयर बैरियर भी लगाए गए थे। इसी तरह ये अवरोध सामने वाले से एक निश्चित मात्रा में क्षति को अवशोषित कर सकते हैं। आखिरकार कोला के गार्जियन ऑरा ने सबके डिफेंस को बढ़ा दिया। क्रिम्सनाइट बैटल बंदरों के शारीरिक हमलों का सामना करते हुए गार्जियन ऑरा विशेष रूप से फायदेमंद होगा। जीरो विंग के सदस्यों का स्तर औसतन अन्य गिल्डों की तुलना में अधिक था। इस ऑपरेशन के लिए भेजे गए गार्जियन नाइट्स और शील्ड वॉरियर्स सभी स्तर 22 और उससे ऊपर थे और प्रत्येक के पास कम से कम 4300 एचपी था। उनमें से कोला, जो लेवल 23 टियर एक गार्जियन नाइट था, के पास 5300 एचपी था। 4900 से अधिक एचपी के साथ एक स्तर 22 टियर एक शील्ड योद्धा ये बुमियन भी था। जैसे ही कोला और अन्य लोगों के सामने बैटल मंकीज की लहर आई, कोला अचानक चिल्लाया, एजिस प्रोटेक्शन। पलक झपकते ही हर एंटी पर एक हल्की सुनहरी चमक छा गई। तत्वाधान संरक्षण। टियर एक, बारह सेकंड के लिए तीस गज के दायरे में सभी सहयोगियों के लिए क्षति को तीस परसेंट कम कर देता है। कूल डाउन एक मिनट तीस सेकंड। इसके साथ ही सभी ने क्रिम्सनाइट बैटल मंकीज के हमलों से बचाव के लिए अपनी ढाल तैयार की। Bang bang bang. जैसे ही दोनों पक्ष टकराए, प्रार्थना बैरियर चकनाचूर हो गया। केवल सेक्रेड शील्ड्स ने अभी भी मुश्किल से एमटी का समर्थन किया है। हालाँकि क्रिम्सनाइट बैटल मंकीज का आरोप भारी था। कोला और अन्य लोगों को खुद को स्थिर करने से पहले कई कदम पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। अगले ही पल क्रिम्सनाइट बैटल मंकीज, जिन्होंने अपना चार्ज रोक दिया था, ने अपनी तलवारें और तलवारें एमटी पर लहराईं।
उनकी आक्रमण गति अविश्वसनीय थी, जो खिलाड़ियों को अपनी साँसें पकड़ने से रोकती थी। कुछ एमटी आने वाले हमलों के खिलाफ बचाव करने में बहुत देर कर चुके थे, उनकी पवित्र ढाल टूट रही थी और 200 क्षति प्राप्त कर रही थी। सेक्रेड शील्ड्स की सुरक्षा के बिना हर बार क्रिम्सनाइट बैटल मंकीज द्वारा एमटी को लगभग 800 नुकसान पहुँचाया गया और यह एजिस प्रोटेक्शन की 30 परसेंट क्षति में कमी के बाद था। केवल कोला और ये वुमियान को 500 अंक से कम नुकसान हुआ। यदि एमटी ने अधिकांश हमलों को अपनी ढाल के साथ अवरुद्ध नहीं किया तो मरहम लगाने वाले आने वाले नुकसान को बनाए रखने के लिए संघर्ष करेंगे। मैं यह आप सब पर छोड़ता हूँ। फायर डांस और फ्लाइंग शैडो, आप दोनों मेरे सिक्स को कवर करते हैं, जबकि मैं उस वारचीफ से निपटता हूँ। कमांड जारी करने के बाद अथर्व ने सेवन ल्यूमिनरीज रिंग की हवा की आभा को सक्रिय कर दिया। इसके बाद उन्होंने विंड राइडर को सक्रिय किया और बैटल मंकी वॉरचीफ की ओर उड़ान भरी। जब कोई व्हाइट फॉग कैनियन में बैटल मंकी सेना से मिला तो उन्हें सबसे पहले बैटल मंकी वॉरचीफ को खत्म करने की जरूरत थी। वारचीफ न केवल अपने अधीनस्थों के गुणों को बढ़ा सकता था और उनकी हमले की क्षमता को बढ़ा सकता था, बल्कि यह अनंत सुदृढ़ीकरण की भी मांग कर सकता था। इसलिए खिलाड़ियों को जल्द से जल्द वारचीफ को मारने की जरूरत थी। वारचीफ को मारे बिना लड़ाई को बहुत देर तक खींचते हैं तो वे बस परेशानी की मांग कर रहे होंगे। हालाँकि इसे हटाना आसान नहीं होगा। इसका मतलब यह नहीं था कि बैटल मंकी वारचीफ अत्यधिक शक्तिशाली था, बल्कि अन्य युद्धक बंदरों की तुलना में योद्धा खतरे के प्रति कहीं अधिक संवेदनशील था। जब खुद की जान जोखिम में होती तो वह भाग जाता। इसके अलावा वारचीफ भी अन्य युद्ध बंदरों की तुलना में अधिक चुस्त था, जैसा कि उसके पतले और दुबले शरीर से देखा जा सकता था। इसलिए खिलाड़ियों को मारना मुश्किल होगा। जब बैटल मंकी वारचीफ ने अथर्व को अपनी ओर उड़ते हुए देखा तो वह तुरंत विपरीत दिशा में भाग गया। दुर्भाग्य से हालाँकि बैटल मंकी वारचीफ अपने पैरों पर तेज था, यह अथर्व की तुलना में बहुत धीमा था जब उसके पास विंड राइडर एक्टिव था। चलो मेरे नए सीखे शून्य कदमों के अभ्यास के रूप में तुम्हारा उपयोग करते हैं, अथर्व बेहोश होकर मुस्कुराया। एबिसल ब्लेड और पेरगेटरी की छाया को खोलकर उन्होंने बैटल मंकी वारचीफ की ओर चोट करते हुए आगे की ओर गोली मारी। जबकि अथर्व ने बैटल मंकी वारचीफ का शिकार किया, कंठ के भीतर जीरो विंग की रेंज वाली कक्षाओं ने कार्रवाई करना शुरू कर दिया। कोला और अन्य एमटी ने पहले चार्ज को सफलतापूर्वक बंद कर दिया था। पीठ के मरहम लगाने वालों ने 15 मीट्रिक टन एचपी को भी स्थिर कर दिया था। हमला करने वाले युद्ध बंदरों को साफ करने के लिए केवल एक चीज बची थी। पीछे खड़े होकर ब्लैकी ने अपनी छड़ी लहराते हुए मंत्र जपना शुरू कर दिया था। टियर एक अभिशाप बनने के बाद ब्लैकी की क्षति काफी बढ़ गई थी। उसी समय उन्होंने एक नया टियर एक कौशल मैजिक सिनर्जी भी सीखा था। मैजिक सिनर्जी टियर एक कास्टर मंत्र की दक्षता बढ़ाता है, वर्तनी प्रभाव में 30 परसेंट सुधार करता है और 15 सेकंड के लिए कास्ट समय 30 परसेंट कम करता है।
ब्लैकी के आसपास के तात्विक मान का घनत्व आसमान छू गया। ब्लैकी ने फिर स्टार्स ऑफ लाइट को कास्ट किया। मैजिक सिनर्जी की वृद्धि के कारण स्टार्स ऑफ लाइट की प्रभावी सीमा और शक्ति दोनों में 30 परसेंट की वृद्धि हुई थी। अगले ही पल आसमान से रोशनी का एक चमकदार गोला उतरा। यह देखते हुए क्रिम्सनाइट बैटल मंकीज ने तुरंत प्रतिक्रिया दी और आने वाले हमले से बचने की कोशिश की। हालाँकि कंठ के अंदर आगे बढ़ने के अलावा उनका एकमात्र बचाव पीछे हटना था। प्राकृतिक चट्टान की दीवारों ने युद्ध बंदरों को दोनों तरफ से घेर लिया और उनके लिए इन दीवारों को मापना असंभव था। कोला और जीरो विंग के अन्य एमटी आगे एक ढाल की दीवार बना रहे हैं और उनके साथी उनके पीछे को अवरुद्ध कर रहे हैं। ये बैटल मंकी केवल बेबसी से देख सकते थे क्योंकि स्टार्स ऑफ लाइट उतर गया था। उनके पास इस आने वाली बमबारी को रोकने का कोई तरीका नहीं था। एओई विनाश मंत्र सभी कोनों से हमला किया। जब तक किसी के पास जादुई प्रतिरक्षा, अपराजेयता या अपने स्वयं के एओई विनाश मंत्र के साथ मुकाबला नहीं होता, तब तक हमले से बचाव का कोई अन्य तरीका नहीं था। बूम! जैसे ही प्रकाश के सितारे उतरे, हर युद्ध बंदर के सिर के ऊपर पाँच शून्य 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 से अधिक बिंदुओं का नुकसान दिखाई दिया। जादू हो गया। राक्षसों के प्रभाव के स्थल से और दूर होने के कारण उन्हें भी तीन शून्य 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 से अधिक अंकों का हर्जाना मिला। वारचीफ के आभा के कारण बढ़ी हुई विशेषताओं के बावजूद ये क्रिम्सनाइट बैटल मंकी अभी भी अपने एचपी के एक तिहाई के करीब खो गए हैं। हालाँकि यह केवल शुरुआत थी। स्टार्स ऑफ लाइट की अवधि 15 सेकंड थी और प्रत्येक गुजरते सेकंड के साथ जादू की क्षति 10 परसेंट तक बढ़ जाएगी। केवल पाँच सेकंड के बाद सीमा के भीतर सभी युद्ध बंदर लूट की अधिकता को पीछे छोड़ते हुए राख में बदल गए थे। घाटी का एक बड़ा हिस्सा अचानक खाली हो गया था। एक मोटा अनुमान लगाने पर सौ से अधिक क्रिम्सनाइट बैटल बंदर मारे गए थे। एओई विनाश मंत्र भयानक हैं। हालाँकि यह बहुत अच्छा होगा अगर उनका कूलडाउन समय कम हो। हालाँकि कोला ने कई बार ब्लैकी को जादू करते देखा था, फिर भी जब भी उसने इस भारी विनाश को देखा तो उसका दिल उत्साह से कांप उठा। जमीन पर बिखरी लूट और उसके उड़ते हुए ई एक्सपी बार ने भी उसे रोमांचित कर दिया। एलिट लेवल 22 से ई एक्सपी मूल रूप से काफी महत्वपूर्ण था। इस बीच उल्कापिंड की बौछार के बाद व्हाइट फॉग कैनियन के अंदर राक्षसों से एक्सप तीन से चार गुना बढ़ गया था। दूसरे शब्दों में, यहाँ एक अकेले राक्षस को मारना व्हाइट फॉग कैनियन के बाहर एक ही स्तर और रैंक के तीन या चार राक्षसों को मारने के बराबर था। ब्लैकी के स्टार्स ऑफ लाइट के समाप्त होने के बाद ये वुमियन 22 के स्तर से 23 के स्तर तक बढ़ गया। उसका एचपी 5000 की सीमा को पार कर गया। बाकी सभी लोगों ने भी अपने अनुभव बार में भारी वृद्धि देखी। मूल रूप से इतना एक्सप हासिल करने में उन्हें कई घंटे लग गए होंगे। अब हालाँकि उन्होंने लगभग एक दर्जन सेकंड ही लिए थे। युद्ध में उपयोग किए जाने पर प्रकाश के सितारे वास्तव में चमकते थे। यह न केवल बड़े पैमाने पर विनाशकारी था, बल्कि यह दुश्मनों को भी झटका दे सकता था। उदाहरण के लिए स्टार्स ऑफ लाइट की सीमा के बाहर पकड़े गए क्रिम्सनाइट बैटल बंदरों को लें। कोई नुकसान न होने के बावजूद स्टार्स ऑफ लाइट के समाप्त होने के बाद वे आगे नहीं बढ़े। वे हतप्रभ भाव से वहीं खड़े रहे, उनकी पिछली उग्र गति पूरी तरह से गायब हो गई थी। दुर्भाग्य से ब्लैकी के स्टार्स ऑफ लाइट जैसे एओई विनाश मंत्र दुर्लभ थे। इसके अलावा इन मंत्रों में लंबे कूलडाउन होते हैं, जिन्हें पूरे आधे घंटे की आवश्यकता होती है।
एक युद्ध में इस तरह के मंत्रों का अधिकतम एक बार उपयोग किया जा सकता था। दिन में सपने देखना बंद करो। सभी श्रेणीबद्ध वर्ग उन चकित युद्ध बंदरों पर हमला करें। एक्वा रोज ने आज्ञा दी। अचानक मंत्र और बाणों ने चकित राक्षसों पर बमबारी की। क्षण भर में क्रिम्सनाइड बैटल मंकी समझ नहीं पा रहे थे कि क्या किया जाए। वे आने वाले हमलों को रोकने के लिए चकमा देना या अपने हथियारों का इस्तेमाल करना भी भूल गए थे। पलक झपकते ही एक दर्जन से अधिक बैटल मंकी मर गए। हालाँकि अगर किसी को लगता है कि वे इन क्रिम्सनाइड बैटल मंकी से इतनी आसानी से छुटकारा पा सकते हैं तो यह बहुत गलत होगा। जैसे ही इन राक्षसों ने खुद को वापस पा लिया, उन्होंने कोला और अन्य एमटी पर और भी अधिक पागलपन का आरोप लगाया। अचानक संघर्षण की दूसरी लड़ाई शुरू हो गई थी। हालाँकि लड़ाई शातिर थी, अथर्व की लड़ाई की तुलना में यह तुलना में फीकी थी। अथर्व का वर्तमान प्रतिद्वंद्वी बैटल मंकी वारचीफ था, जो लेवल 25 का सरदार था जो पागल हो गया था। एक कालकोठरी के अंदर वारचीफ निश्चित रूप से एक बॉस की भूमिका के योग्य था। केवल इसका एचपी एक विशिष्ट दंग बॉस से थोड़ा कम था। अथर्व बैटल मंकी वारचीफ के सामने एक फ्लैश के साथ चला गया, जिससे उसका रास्ता अवरुद्ध हो गया। इसके बाद उन्होंने चोप को सक्रिय किया और वारचीफ के पतले फ्रेम पर तीन silver grey light slashing blade भेजे, जिससे उसका निकास पूरी तरह से बंद हो गया। जी जी जी। द मंकी वारचीफ ने अचानक अपनी रक्तलाल आँखों को तिरछा कर दिया, क्योंकि यह डराने वाली शक्ति जारी कर रहा था। इसके बाद इसने एक कदम पीछे लिया, इसकी दाहिनी मुट्ठी प्रकाश के तीन ब्लेडों के अभिसरण बिंदु की ओर मुक्का मारती है। टेंग। प्रकाश के तीन ब्लेड चकनाचूर हो गए। मंकी वारचीफ ने फिर एक कदम आगे बढ़ाया और अपनी बाईं मुट्ठी को घुमाया। आग की लपटों ने मुट्ठी को ढक लिया और अथर्व के सिर की ओर उड़ गया। पूरी प्रक्रिया पलक झपकते ही हो गई थी और बैटल मंकी वारचीफ ने अपना हमला शुरू कर दिया था, जो कई विशेषज्ञ खिलाड़ियों की तुलना में बहुत अधिक सटीक और तेज था। हालाँकि जैसे ही बंदर वारचीफ की मुट्ठी ने अथर्व के सिर पर वार किया, ऐसा लगा जैसे उसने हवा मारी हो। करीब से देखने पर मंकी वारचीफ ने पाया कि उसने केवल अथर्व के आफ्टर इमेज को मारा था। इस बीच अथर्व ने साइलेंट स्टेप्स का इस्तेमाल किया था और बैटल मंकी वारचीफ के पीछे आ गया था। इसके बाद उन्होंने थंडर फ्लेम विस्फोट का इस्तेमाल किया। टियर एक थंडर फ्लेम विस्फोट में एक संक्षिप्त क्षेत्र दमन प्रभाव होता है, जब 10-10 यार्ड क्षेत्र के भीतर सभी दुश्मनों की गतिविधियों को धीमा कर दिया जाता है। इसके अलावा अथर्व अब एक टियर एक खिलाड़ी था। केवल लेवल 22 होने के बावजूद उन्होंने जिस हमले प्रकार के कौशल का इस्तेमाल किया, वह लेवल 25 बैटल मंकी वारचीफ के खिलाफ जरा सा भी कमजोर नहीं होता। इसके अलावा अथर्व के पास गोल्डन स्टिग्माटा भी था, जिसने उन्हें दमन के 20 स्तरों तक की उपेक्षा करने की अनुमति दी थी। अचानक बैटल मंकी वारचीफ की गति गिर गई थी, इसकी मूल गति का केवल छठा हिस्सा था। यह समय पर आने वाले हमलों को रोकने या चकमा देने में सक्षम नहीं रह गया था। बूम! बिजली और आग की शक्ति ने बंदर वारचीफ पर हमला किया। हालाँकि इतने पतले फ्रेम के लिए इसमें आश्चर्यजनक रूप से उच्च सुरक्षा थी। टियर एक ब्लेड संत होने के बावजूद अथर्व केवल मंकी वारचीफ को तीन छह सौ से अधिक नुकसान से निपटने में कामयाब रहे।
सौभाग्य से थंडर फ्लेम विस्फोट ने बंदर वार चीफ को छह सेकंड के लिए बेहोशी की हालत में जाने के लिए मजबूर कर दिया। मूल रूप से अथर्व ने अपनी जीत का पीछा करने का इरादा किया था, बंदर वार चीफ को भारी नुकसान पहुँचाने का अवसर लेते हुए, जबकि वह छह सेकंड के लिए अक्षम था। हालाँकि अंत में बैटल मंकी वार चीफ ने बेस्कर रेस को सक्रिय कर दिया, सभी नियंत्रण प्रभावों के प्रति प्रतिरक्षित हो गया और इसकी ताकत और गति में वृद्धि हुई। इसके बाद इसने अपनी पीठ पर लटके हुए युद्ध कृपाण को खोल दिया और इसे अपने विरोधी पर लहराया। अचानक अथर्व के चारों ओर प्रकाश की नौ किरणें लिपटी हुई थीं। यह बैटल मंकी वार चीफ के कौशल डांस ऑफ़ ब्लेड्स में से एक था। अगर मारा जाता है तो कोला जैसा एमटी भी बिना किसी सवाल के मर जाएगा। हालाँकि कोला के पास एक बड़ी ढाल थी जिसका उपयोग वह अपने बचाव के लिए कर सकता था, उसे प्रकाश के अधिकांश ब्लेडों को अवरुद्ध करने में कोई समस्या नहीं होगी। हालाँकि अथर्व के पास शील्ड नहीं थी। उसके पास केवल दो तलवारें थीं। अच्छा समय। इस समय अथर्व आसन्न विनाश को महसूस कर सकता था। फिर भी उसने न तो अपनी तलवारों से बचाव किया, न ही उसने अपनी जान बचाने के लिए रक्षात्मक ब्लेड को सक्रिय किया। इसके बजाय उन्होंने पेरगेटरी पावर को सक्रिय किया और मंकी वॉरचीफ के डांस ऑफ़ ब्लेड्स पर आरोप लगाया। व्यर्थ कदम। पहले अथर्व ने कभी भी एक निडर लेवल 25 बैटल मंकी वारचीफ का सामना करने के बारे में नहीं सोचा होगा। आखिरकार निडर होकर बंदर वारचीफ भयानक था। न केवल इसकी गति टीयर एक के खिलाड़ियों को पार कर गई, बल्कि टीयर एक के खिलाड़ी भी इसके अविश्वसनीय हमलों को रोक नहीं पाए। सोरिंग स्नेक के साथ अपने मैच के बाद अथर्व आखिरकार उन्नत फुटवर्क वॉयड स्टेप्स सीखने में सफल हो गए थे। हालाँकि उस मैच के बाद से उन्हें दोबारा अपने फुटवर्क को परखने का मौका नहीं मिला था। इस बीच फुर्तीली बैटल मंकी वार चीफ शून्य कदमों का अभ्यास करने के लिए अथर्व के लिए एकदम सही प्रतिद्वंद्वी थी। पीवीपी तक सीमित नहीं थी। यह राक्षसों के खिलाफ भी प्रभावी था। बैटल मंकी वार चीफ ने अपनी कृपाण घुमाने के बाद अचानक पता चला कि अथर्व गायब हो गया था। जब तक बंदर वार चीफ ने अपने प्रतिद्वंद्वी को फिर से खोजा, तब तक वह पहले से ही उसके बगल में दिखाई दे चुका था, लापरवाही से चलते हुए। इस बीच व्हाइट फॉग कैनियन के बाहरी क्षेत्र में स्थित एक सूखे जंगल में कई खूनी लाभ हुए। फायर डांस और फ्लाइंग शैडो, जो इस समय टीम के चारों ओर खड़े होकर पहरा दे रहे थे, वर्तमान में कंठ की ओर भाग रहे थे। Sister fire dance guild leader बहुत अद्भुत है। वह वास्तव में बैटल मंकी वार चीफ से लड़ सकता है, एक निडर स्तर 25 सरदार, सब खुद से। प्रत्याशा से भरी आँखों के साथ फ्लाइंग शैडो ने कहा, मुझे उम्मीद है कि मंकी वार चीफ तब तक टिक सकता है जब तक हम वहाँ नहीं पहुँच जाते। फ्लाइंग शैडो, तुम अभी भी मज़ाक करने के मूड में हो? हालाँकि गिल्ड लीडर अद्भुत है, एक सरदार जो निडर हो गया है, कोई हँसी की बात नहीं है। एक पल में जब हम अंदर जाते हैं और गिल्ड लीडर का समर्थन करते हैं तो हमें सावधान रहना होगा। अगर हम बंदर वार चीफ से टकराते हैं तो हम अपनी जान गंवा देंगे, फायर डांस ने उन्हें याद दिलाया। फायर डांस ने महसूस किया कि अथर्व के लिए एक निडर लेवल 25 के सरदार से खुद से लड़ना बहुत जोखिम भरा था। इस तरह की लड़ाई ने जरा सी भी गलती नहीं होने दी। फायर डांस अपने क्लास चेंज क्वेस्ट में सफल होने और टीयर एक हत्यारा बनने के बाद वह अपने मानकों का परीक्षण करना चाहती थी। इसलिए उसने खुद को परखने के लिए गिल्ड के सदस्यों को राक्षसों की तलाश में बाहर भेज दिया था।
शुरुआत में ही उसे स्तर पंद्रह के विशेष अभिजात वर्ग को हराने के लिए बहुत कम प्रयास की आवश्यकता थी। उसने फिर खुद को लेवल सोलह के मुखिया के साथ चुनौती दी। हालाँकि लड़ाई के 20 सेकंड बाद वह पहले से ही दयनीय स्थिति में थी। अंत में उसे वैनिश का इस्तेमाल करना पड़ा और भागना पड़ा। इसलिए फायर डांस स्पष्ट रूप से जानता था कि एक सरदार रैंक वाला राक्षस कितना शक्तिशाली था, अकेले एक स्तर 25 सरदार जो लगातार एक निडर अवस्था में था। सिस्टर फायर डांस, मुझे सामने से लड़ाई की आवाजें आ रही हैं। उन्हें वहाँ पर लड़ना चाहिए, फ्लाइंग शैडो ने उत्साह से कहा। असुर की लड़ाई देख सकें। कुछ खिलाड़ी इन वीडियो को देखकर एक या दो चीजें सीखने की उम्मीद में एक हिट असुर के अप्रकाशित युद्ध वीडियो को उच्च कीमतों पर खरीदने की पेशकश भी कर रहे थे। फ्लाइंग शैडो ने भी अथर्व के युद्ध के वीडियो को सौ से अधिक बार देखा था और ऐसा करने से बहुत लाभ प्राप्त किया था। हालाँकि दिन के अंत में एक वीडियो अभी भी एक वीडियो था। इसकी तुलना युद्ध को लाइव देखने से नहीं की जा सकती। हालाँकि अथर्व की लड़ाई बहुत तेज तर्रार थी। भले ही फ्लाइंग शैडो उन्हें देख सकता था, लेकिन उसकी एक सीमा थी कि उसका दिमाग कितना सोख सकता था। इसलिए फ्लाइंग शैडो भी युद्ध की एक रिकॉर्डिंग चाहता था ताकि लौटने के बाद इसका विस्तार से अध्ययन किया जा सके। इसके लिए फ्लाइंग शैडो ने विशेष रूप से फायर डांस को अथर्व की लड़ाई को रिकॉर्ड करने के लिए होलोग्राफिक सिमुलेशन मोड को सक्रिय करने के लिए कहा था। फ्लाइंग शैडो को वर्चुअल गेमिंग कैबिन का अनुभव होने से पहले वह केवल मशीन को खारिज कर रहा था। क्या यह सिर्फ सत्तानवे परसेंट सिंक रेट नहीं था? वर्चुअल गेमिंग हेलमेट में नब्बे परसेंट सिंक रेट भी है। कितना बड़ा अंतर हो सकता है? वर्चुअल गेमिंग कैबिन के निर्माता बस लोगों के पैसे ठगने की कोशिश कर रहे थे। हालाँकि फ्लाइंग शैडो ने अपने लिए केबिन आजमाने के बाद उसे तुरंत ही इससे प्यार हो गया। वर्चुअल गेमिंग कैबिन न केवल उसे अपनी वास्तविक युद्ध शक्ति का अधिक प्रदर्शन करने की अनुमति दे सकता था, बल्कि यह सीखने के संबंध में भी बहुत मददगार था कि भगवान के डोमेन में कैसे लड़ना है। विशेष रूप से holographic video flat screen video से कहीं बेहतर थे। दुर्भाग्य से जीरो विंग की कार्यशाला में केवल पाँच वर्चुअल गेमिंग कैबिन थे, जिनमें से तीन गिल्ड लीडर, फायर डांस और ब्लैकी को समर्पित थे। शेष दो को बारी बारी से अन्य मुख्य सदस्यों के साथ साझा किया जाना था। वर्तमान में flying shadow virtual gaming cabin का उपयोग नहीं कर रहा था, इसलिए वह होलोग्राफिक रिकॉर्डिंग का उपयोग नहीं कर सका। वह फायर डांस से केवल एक अनुरोध कर सकता था। इस तरह अगली बार वर्चुअल गेमिंग कैबिन का उपयोग करने की बारी आने पर वह वीडियो को ठीक से देख सकता था। फ्लाइंग शैडो के अनुरोध के संबंध में फायर डांस इसका विरोध नहीं कर रहा था। वो भी अथर्व की लड़ाई से सीखना चाहती थी। फिर उसे बस फ्लाइंग शैडो की एक प्रति देने की जरूरत थी। जब दोनों लड़ाई के स्थान पर पहुँचे तो उन्होंने अचानक अथर्व को गायब देखा। कुछ ही देर में बैटल मंकी वारचीफ के पास फिर से प्रकट हुए और धीरे धीरे उसके पास से चल रहे थे। इस बीच बंदर वारचीफ के शरीर पर कुछ अतिरिक्त घाव दिखाई दिए, जगह जगह ताजा खून बह रहा था। क्या चल रहा है?
इस नज़ारे ने अचानक फायर डांस और फ्लाइंग शैडो के दिलों में एक अंतहीन लहर पैदा कर दी। अथर्व का प्रत्येक हमला केवल 900 नुकसान से निपटने में कामयाब रहा। तीन स्लैश की राशि दो सात सौ से थोड़ी अधिक क्षति हुई। बैटल मंकी वार चीफ के लिए, जिसमें एक सौ चालीस शून्य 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 एचपी था, वे केवल खरोंच थे। हालाँकि बंदर वार चीफ इसके टकराने के बाद और भी उग्र दिखाई दिया। अचानक बैटल मंकी वार चीफ ने अथर्व पर हमलों की झड़ी लगा दी। मंकी वार चीफ ने अधिक आवृत्ति के साथ डांस ऑफ़ ब्लेड्स का उपयोग करना शुरू कर दिया। हर बार ऐसा करने पर अथर्व के पीछे हटने के रास्ते को सील कर दिया। हालाँकि अथर्व भी हर बार डांस ऑफ़ ब्लेड्स पर सीधे धराशायी हो जाता था, फिर से प्रकट होने से पहले गायब हो जाता था। अथर्व पानी में चंद्रमा के प्रतिबिंब की तरह था, हालाँकि मंकी वार चीफ उसे देख सकता था, लेकिन वो हमेशा अथर्व के भौतिक शरीर को हिट करने में विफल रहा। इस बीच बंदर वार चीफ का एचपी भी लगातार कम होता गया। एक पल के लिए अथर्व ने बैटल मंकी वार चीफ को पूरी तरह से दबा दिया था। क्या गिल्ड लीडर ने एक नई तकनीक सीखी है? उड़ती हुई छाया अनिश्चितता से बुदबुदाई। हालाँकि वह इसे कौशल कहना चाहते थे, यह गलत होगा। आमतौर पर शक्तिशाली कौशल में बहुत लंबे कूलडाउन होते हैं। एक ऐसा कौशल कैसे हो सकता है जिसने किसी को गायब होने और शीघ्र ही फिर से प्रकट होने की अनुमति दी हो? यह एक कौशल नहीं होना चाहिए। फायर डांस अथर्व की लड़ाई पर ध्यान दे रहा था और उसकी आँखों में आश्चर्य भरते हुए उसने कहा, अगर यह तात्कालिक गति के समान एक कौशल था तो जिस क्षण वह गायब हो जाता है, उसे एक साथ दूसरे स्थान पर फिर से प्रकट होना चाहिए। हालाँकि गिल्ड लीडर के गायब होने के बाद उसे हमारी दृष्टि में फिर से प्रकट होने में कुछ ही समय लगता है। इसके अलावा, जब भी हम किसी कौशल को सक्रिय करते हैं तो हमेशा एक अजीब विराम होता है। फिर भी कोई विराम नहीं है जब गिल्ड लीडर उस कदम का उपयोग करता है। फायर डांस के अवलोकन वास्तव में बिंदु पर थे। हालाँकि उन्होंने फ्लाइंग शैडो को और भी बड़ा झटका दिया। खिलाड़ी वास्तव में कौशल का उपयोग किए बिना ऐसी शक्तिशाली चालें चला सकते हैं। इस रहस्योद्घाटन ने फ्लाइंग शैडो की आभासी वास्तविकता खेलों की समझ को पूरी तरह से तोड़ दिया। गिल्ड लीडर बहुत थका हुआ लगता है। ऐसा लगता है कि यह कदम किसी की मानसिक शक्ति पर भारी बोझ डालता है। फायर डांस के अवलोकन काफ़ी गहन थे और बहुत जल्दी उसने देखा कि अथर्व का रंग कुछ पीला लग रहा था। उसकी आँखें भी कुछ धुंधली सी लग रही थीं। कार्रवाई करने के लिए तैयार। वास्तव में यह बिल्कुल वैसा ही था जैसा फायर डांस ने कहा था। शून्य कदम उन्नत फुटवर्क था, एक ऐसी तकनीक जिसने दूसरे व्यक्ति के मस्तिष्क से स्वयं की उपस्थिति को हटा दिया। दूसरे शब्दों में, दूसरों के स्पष्ट रूप से अथर्व की उपस्थिति को देखने और महसूस करने में सक्षम होने के बावजूद उनका दिमाग सक्रिय रूप से इस जानकारी को अवचेतन मन तक पहुंचाएगा और अन्य कम प्रासंगिक जानकारी पर ध्यान केंद्रित करेगा, जिसके परिणामस्वरूप अथर्व को देखने या समझने में विफल हो जाएगा। हालाँकि इस तरह के उन्नत फुटवर्क ने अपने उपयोगकर्ता पर अत्यधिक मांग की, चाहे आंदोलन, सांस लेने आदि के मामले में।
हालाँकि अथर्व पहले से ही शून्य कदमों को क्रियान्वित करने में सफल हो गया था और प्रत्येक बाद के उपयोग के साथ उसकी दक्षता में सुधार हुआ, फिर भी तकनीक ने उसकी मानसिक शक्ति पर एक महत्वपूर्ण बोझ डाल दिया। फ्लाइंग शैडो ने चुपचाप सिर हिलाया। इस समय उसने पहले से ही अपना सारा ध्यान अथर्व पर केंद्रित कर दिया था। नायक पूजा उसकी आँखों में भर रही थी। भले ही इस तरह के शक्तिशाली कदम ने किसी की मानसिक शक्ति को बहुत कम कर दिया हो, फिर भी यह बहुत प्रभावशाली था। जब बैटल मंकी वार चीफ के पास केवल आधा एचपी शेष था, अथर्व पहले से ही थकावट से परे था। मुझे लगता है कि एक निडर मुखिया से निपटने के लिए शून्य कदमों का उपयोग वास्तव में चीजों को बहुत दूर धकेल रहा है। अथर्व अपने दिल में कड़वाहट से मुस्कराए, क्योंकि उन्होंने बैटल मंकी वार चीफ को देखा, जो जितना अधिक लड़ा, उतना ही निडर होता गया। यदि वह किसी खिलाड़ी के खिलाफ होता तो वह दो बार शून्य कदमों का उपयोग करने के बाद निश्चित रूप से उन्हें समाप्त कर सकता था। लड़ाई इतने लंबे समय तक नहीं चलेगी। वॉरचीफ के खिलाफ यह लड़ाई अथर्व के लिए बहुत फायदेमंद थी, क्योंकि उन्होंने फुटवर्क के प्रत्येक बाद के उपयोग के साथ शून्य कदमों की अपनी महारत का सम्मान किया। इस बीच जब बैटल मंकी वार चीफ ने देखा कि उसका प्रतिद्वंद्वी एक थके हुए कुत्ते से अलग नहीं दिख रहा है, तो उसने अपनी आँखें सिकोड़ लीं और एक ठंडी मुस्कान प्रकट की। इसने एक बार फिर डांस ऑफ ब्लेड्स का उपयोग करते हुए अपनी कृपाण की ब्रांडिंग की। इस समय अथर्व जल्दी से अपनी सीमा तक पहुँच रहा था। अगर उसने एक बार और शून्य कदमों का इस्तेमाल किया तो बहुत संभव था कि वह मौके पर ही बेहोश हो जाए। की हरकतों को पूरी तरह से सील करने वाली नौ कृपाण छवियों का सामना करते हुए अथर्व अचानक शक्ति के साथ भड़क उठे। ब्लेड लिबरेशन। यह टियर एक सुपरनिडर कौशल था जिसे सीखने के लिए अथर्व ने 20 विरासत कौशल अंक खर्च किए थे। कौशल की अवधि केवल 20 सेकंड थी और उस अवधि के बाद वह एक कमजोर स्थिति में प्रवेश करेगा। उसके सभी गुण तीन मिनट के लिए 80 परसेंट कम हो जाएँगे। अगर वह 20 सेकंड में अपने दुश्मन को खत्म नहीं कर पाया तो केवल मौत ही उसका इंतजार कर रही थी। इस बीच जिस हथियार पर अथर्व ने ब्लेड लिबरेशन का इस्तेमाल किया, वह लेवल 20 डार्क गोल्ड रैंक वाली परगेटरी शैडो थी। अचानक पेरगेटरी की छाया की शक्ति अथर्व में प्रवाहित हुई, उसका शरीर एक बेहोश लाल चमकने लगा। अथर्व ने फिर एबिसल ब्लेड के चारों ओर अपनी पकड़ मजबूत कर ली और प्रकाश के आने वाले ब्लेड पर फिसल गया। चांदीग्रे तलवार के ब्लेड के चारों ओर बेहोश लाल चमकते डॉट्स घूमने लगे। डॉट्स रात के आकाश में टिमटिमाते सितारों के समान थे। तलवार की छवियों से टकराने पर एक धमाके की आवाज गूंजी। तेज हवाएँ फिर बाहर की ओर निकलीं और जमीन पर बिखरी पत्तियों को हवा में उड़ा ले गईं। बैटल मंकी वारचीफ का डांस ऑफ ब्लेड अचानक गायब हो गया। बंदर वारचीफ को चार कदम पीछे हटने के लिए मजबूर किया गया था और उसके उपहास भरे चेहरे पर अचानक डर का एक संकेत दिखाई दिया। जो आदमी एक सेकंड पहले गिरने की कगार पर था, उसमें अचानक वह शक्ति आ गई जो दूसरे सेकंड में थरथरा सकती थी। यहाँ तक कि फायर डांस और फ्लाइंग शैडो भी, जो थोड़ी दूर से लड़ाई देख रहे थे, स्तब्ध थे।
गिल्ड लीडर की ताकत अद्भुत है, फ्लाइंग शैडो ने कहा। अथर्व वास्तव में एक निडर लेवल 25 सरदार को पीछे हटने के लिए मजबूर करने में कामयाब रहे थे। यहाँ तक कि बेर्सकर्स, जो अपनी ताकत के लिए जाने जाते थे, इस तरह की उपलब्धि के लिए सक्षम नहीं थे। यदि इस ताकत का उपयोग खिलाड़ियों के खिलाफ किया जाता, भले ही अथर्व ने किसी भी कौशल का उपयोग नहीं किया हो, फिर भी वह उन्हें एक ही हमले से खत्म कर सकता था। यह सिर्फ उनकी ताकत नहीं है, यहाँ तक कि उनकी गति में भी भारी वृद्धि हुई है। इससे पहले मैं अभी भी उसके हमलों के बाद की छवियों को देख सकता था। अब मैं उसकी तलवार की छवि भी नहीं देख सकता। मैं मुश्किल से उसका हाथ अपनी तलवार को घुमाते हुए देख सकता हूँ, फायर डांस ने चौंकते हुए कहा। एक साधारण फट कौशल अपने उपयोगकर्ता की शक्ति और गति को अधिकतम 50 परसेंट तक बढ़ा देगा। दूसरी ओर अथर्व ने जिस विस्फोटक कौशल का इस्तेमाल किया, वह बहुत डरावना था। फायर डांस के प्रारंभिक निर्णय के अनुसार अथर्व के मूल गुण कम से कम दोगुने हो गए थे। इस तरह की वृद्धि से उसकी लड़ाकू शक्ति कई गुना बढ़ जाएगी। बैटल मंकी वारचीफ को देखते हुए अथर्व ने धीरे से अपने होठों के कोनों को ऊपर उठाया और धीरे से कहा, चलो फिर दूसरा राउंड शुरू करते हैं। अथर्व को जो बफ मिला वह उनकी उम्मीदों से कहीं अधिक था। न केवल उनकी शक्ति में 100 परसेंट की वृद्धि हुई थी, बल्कि उनकी चपलता में भी 150 परसेंट की वृद्धि हुई थी। अथर्व अब सीधे टकराव में भी बैटल मंकी वारचीफ को पछाड़ सकते थे। जी जी मंकी वारचीफ चिल्लाया और अथर्व पर अपने नुकीले दांत फेंके। पहले की तरह बेतहाशा अभिनय करने के बजाय यह शांत हो गया और अथर्व की हर हरकत को ध्यान से देखा। इसने अपने युद्ध कृपाण को भी कसकर पकड़ लिया और युद्ध का रुख अख्तियार कर लिया। ऐसा लगता है कि आप अंततः गंभीर हो रहे हैं। अथर्व बेहोश होकर मुस्कुराया, क्योंकि वह भी बंदर वारचीफ की अगली चाल को प्राप्त करने के लिए तैयार होकर एक लड़ाई के रुख में बदल गया। मंकी वारचीफ के पास बहुत उच्च बुद्धि थी और यह सामान्य एनपीसी से भी बदतर नहीं था, इसलिए यह स्थिति के आधार पर कौशल का उपयोग करने में सक्षम था। वर्तमान में अथर्व के पास ताकत थी जो बैटल मंकी वारचीफ की ताकत को पार कर गई थी। स्वाभाविक रूप से बंदर वारचीफ अपनी ताकत का उपयोग करके अथर्व को दबाने की कोशिश नहीं करना जानता था। गॉड्स डोमेन में सरदार रैंक वाले राक्षस न केवल गुणों और तकनीकों के मामले में अन्य राक्षसों से अधिक मजबूत थे, बल्कि उनके पास अद्वितीय लक्षण भी थे। यह ठीक यही अनूठी विशेषताएं थीं जिन्होंने खिलाड़ियों के लिए एकल सरदारों के लिए इसे बहुत कठिन बना दिया। इन अद्वितीय लक्षणों की एक विशाल विविधता थी। कुछ राक्षसों के पास असाधारण विनाश कौशल थे, कुछ के पास ऐसे कौशल थे जो उनके अपने शरीर को बढ़ाते थे, कुछ के पास बहुत लंबी दूरी के हमले प्रकार के कौशल थे, और इसी तरह। जहां तक अथर्व को याद है, बैटल मंकी वारचीफ के पास क्लीन ब्रेक नामक एक अंतिम चाल थी। क्लीन ब्रेक ईश्वरीय गति वाला एक कौशल था। सक्रिय होने पर मंकी वारचीफ अपनी कृपाण को ऐसी गति से झुलाएगा जिसे नग्न आंखों से ट्रैक नहीं किया जा सकता है, तुरंत अपने प्रतिद्वंद्वी को मार देगा। अतीत में इस एकल कदम से कई टियर एक विशेषज्ञों की मृत्यु हो गई थी।
यहाँ तक कि लेवल 30 के टियर एक शील्ड योद्धा का विशेषज्ञ भी इसका सामना नहीं कर सका। टियर एक हथियारों के लिए एक वर्ग जो अपनी गति के लिए जाना जाता है, इससे पहले कि वे अपने हथियारों के साथ ब्लॉक का उपयोग कर सकें, उन्हें मार दिया जाएगा। अब भी जब अथर्व के पास मंकी वार चीफ से बेहतर गति थी, तब भी उसने जोखिम नहीं उठाने की हिम्मत की और सीधे रक्षात्मक ब्लेड को सक्रिय कर दिया था। संघ के नेता बचाव की मुद्रा में क्यों गए? वह स्पष्ट रूप से बंदर वार चीफ की ताकत और गति से बेहतर है। उसे इसे आसानी से मारने में सक्षम होना चाहिए, फ्लाइंग शैडो ने हैरान होते हुए कहा। उसके पास खड़े होकर फायर डांस खामोश था। उसने पहले एक सरदार को चुनौती दी थी, इसलिए वह जानती थी कि उस रैंक का राक्षस कितना शक्तिशाली था। वो भी समझ सकती थी कि बैटल मंकी वार चीफ अपनी असली शक्ति का प्रदर्शन करने वाली थी। यही वजह थी कि उसने चुपचाप अपना ध्यान अथर्व पर केंद्रित किया। वो देखना चाहती थी कि अथर्व इस स्थिति से कैसे निपटेगा। हालांकि कुछ आश्चर्यजनक हुआ। हालांकि अथर्व ने अपना रुख तैयार कर लिया था और रक्षात्मक उपाय कर लिए थे, लेकिन उन्होंने बंदर वारचीफ के हमले का इंतजार नहीं किया ताकि शोषण के लिए एक रास्ता तलाशा जा सके। इसके बजाय उसने पहले हमला करने की पहल की। पृथ्वी फाड़ने वाला। वॉरचीफ पर फिसलते हुए खंडित पृथ्वी से प्रकाश का एक ब्लेड निकला। जैसे ही प्रकाश का शक्तिशाली ब्लेड वानर वारचीफ से टकराने वाला था, प्रकाश का ब्लेड अचानक बिखर गया, जैसे कि उस पर कोई चोट लगी हो। इस बीच जब तक सबकी नजर पड़ी, बंदर वारचीफ की मुद्रा बदल चुकी थी। इसका शरीर भी दो कदम पीछे हट गया था। यह स्पष्ट था कि वानर योद्धा वह था जिसने प्रकाश के ब्लेड को चकनाचूर कर दिया। हालांकि अथर्व की ताकत बहुत भारी थी। नतीजतन टोह ने बंदर वारचीफ को दो कदम पीछे हटने के लिए मजबूर कर दिया था। इतनी तेजी, फ्लाइंग शैडो ने अविश्वास में कहा, उसकी आंखें खुली हुई थीं। फ्लाइंग शैडो ने वानर वारचीफ को अपनी कृपाण खींचते हुए भी नहीं देखा था। इससे पता चला कि मंकी वारचीफ अथर्व से भी तेज था। छह गज अथर्व ने अपने पिछले हमले से मोटे तौर पर बैटल मंकी वारचीफ के हमले की सीमा का अनुमान लगाया। वारचीफ की गति को प्रभावित नहीं किया। इसने राक्षस को केवल एक भयावह ड्राइंग गति दी। हालांकि इसकी कृपाण केवल इतनी लंबी थी, इसलिए इसकी आक्रमण सीमा बहुत सीमित थी। अथर्व के अनुमान के आधार पर मंकी वारचीफ की हमले की सीमा छह गज होनी चाहिए। इन छह गज के भीतर का क्षेत्र बंदर वारचीफ का पूर्ण डोमेन था। इसकी हमले की सीमा की पहचान करने के बाद जब तक अथर्व बहुत करीब जाने से बचता, वो बिल्कुल सुरक्षित रहेगा। अथर्व ने फिर तेजी से दर्जनों बार अपनी तलवार लहराई। जैसे ही रक्षात्मक ब्लेड ने अपने हमले की सीमा को बढ़ाया, अथर्व हर बार हमला करने पर लगभग दस गज की दूरी बनाए रख सकता था। इस बीच बैटल मंकी वार चीफ भी अपने हमलों के खिलाफ बचाव करते हुए अथर्व पर टूट पड़ा और उसके छह गज के दायरे में आने की कोशिश कर रहा था। दुर्भाग्य से मंकी वार चीफ की ताकत अथर्व की ताकत से कम थी। हर बार जब उसने अथर्व के हमले का बचाव किया तो उसे कुछ कदम पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। इसके अलावा अथर्व की गति मूल रूप से मंकी वारचीफ की गति से तेज थी, जिससे मंकी वारचीफ के लिए दूरी को कम करना और भी असंभव हो गया था। हालांकि अथर्व के हमले भी मंकी वारचीफ को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सके, वे सभी क्लीन ब्रेक द्वारा ब्लॉक कर दिए गए थे। इसके अलावा बैटल मंकी वारचीफ का एचपी अपने युद्ध से उबरने के कारण लगातार बढ़ रहा था। निश्चित रूप से क्लीन ब्रेक वास्तव में शक्तिशाली है।
हालाँकि आप इस कदम के बारे में क्या सोचते हैं? धीरे से मुस्कुराते हुए अथर्व ने नाइन ड्रैगन स्लैश को सक्रिय किया। अथर्व के चारों ओर एबिसल ब्लेड के बारह प्रेत दिखाई दिए। उसी समय सभी बारह प्रेत वानर वारचीफ पर वार करने लगे। जिस क्षण बारह फैंटमों ने मंकी वारचीफ के हमले की सीमा में प्रवेश किया, ऐसा लगा जैसे उन्होंने एक सुरक्षात्मक बाधा में छुरा घोंपा हो। प्रेत तुरंत पीछे की ओर उड़ते हुए भेजे गए, बंदर वारचीफ को मारने में असमर्थ थे। हालाँकि अथर्व अपने हमले से बहुत दूर था। अगले ही पल एबिसल ब्लेड और पेरगेटरी की छाया के चारों ओर चिलचिलाती गर्म लपटें उभरीं। यह अथर्व के सुनिश्चित मारने के कौशल लेवल नौ फ्लेम बर्स्ट का प्रभाव था। इसने बारह हमलों के लिए लपटों की शक्ति को एक बिंदु पर केंद्रित किया। अचानक अथर्व ने एक बार फिर बैटल मंकी वारचीफ पर हमला किया। जैसे ही अथर्व क्लीन ब्रेक की अटैक रेंज में प्रवेश करने वाला था, वो अचानक गायब हो गया। हालाँकि मंकी वारचीफ हाई अलर्ट पर था, फिर भी वो अथर्व के अस्तित्व का पता नहीं लगा सका। इसके अलावा, इसे बारह प्रेतों के एक साथ हमलों का सामना करने की भी आवश्यकता थी, उसके पास अथर्व का पता लगाने के लिए कोई ऊर्जा नहीं थी। जब अथर्व फिर से दिखाई दिया तो वो पहले से ही सीधे बैटल मंकी वारचीफ के सामने खड़ा था। एबिसल ब्लेड भी मंकी वॉरचीफ से टकराने से कुछ ही दूरी पर था। फिर भी मंकी वारचीफ अभी भी मैजिक वेपन को अपने ईश्वरीय कौशल, क्लीन ब्रेक के साथ ब्लॉक करने में कामयाब रहा। यह किस प्रकार की आक्रमण गति है? फायर डांस पूरे दिल से लड़ाई पर केंद्रित था। हालाँकि अब वह भी अवाक रह गई थी। इतनी कम दूरी पर अथर्व की तलवार को आसानी से रोका नहीं जा सकता था। फिर भी बंदर वारचीफ ठीक वैसा ही करने में कामयाब रहा। अथर्व इसे कैसे मारने वाला था? अथर्व के हमले को रोकने में सफल होने के बावजूद बैटल मंकी वारचीफ के चेहरे पर असाधारण रूप से गंभीर अभिव्यक्ति थी। अगले ही पल एबिसल ब्लेड ने मक्खन के माध्यम से गर्म चाकू की तरह अपने रास्ते में युद्ध कृपाण को चीर डाला। इसके तुरंत बाद परगेटरी की छाया ने शून्य प्रतिरोध के साथ बंदर वारचीफ के शरीर को गिरा दिया, जिसके बाद तलवार दर तलवार बैटल मंकी वारचीफ के शरीर पर उतरी। ग्यारह हमलों की एक श्रृंखला ने मंकी वारचीफ को मारा। प्रत्येक हमले में दस शून्य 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 के करीब नुकसान हुआ। कुछ ने बीस शून्य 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 के करीब नुकसान का सामना करते हुए एक गंभीर हिट भी हासिल की। ग्यारह स्लैश के कारण हुई कुल क्षति ने बैटल मंकी वारचीफ के एक सौ चालीस शून्य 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 एचपी को पूरी तरह से पार कर लिया। बैटल मंकी वारचीफ डोरनेल की तरह मरा हुआ था। यह मेरी जीत है। अथर्व ने मरे हुए बैटल मंकी वारचीफ को देखा, मंद मंद मुस्कुराते हुए। इस समय वह मानसिक रूप से थक गया था। वह अनैच्छिक रूप से बैठ गया, उसका शरीर ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। जिसके बाद सिस्टम से एक आपातकालीन सूचना की आवाज उसके कानों में पड़ी। गिल्ड लीडर फायर डांस ने वाइन स्टेप्स को सक्रिय किया और गिरे हुए अथर्व के पास पहुँचा। दूसरी ओर फ्लाइंग शैडो ने जो देखा उससे पूरी तरह से दंग रह गया। वह अभी भी पूरी तरह हक्का बक्का था। गिल्ड लीडर क्या गलत है? फायर डांस ने अथर्व के पीले रंग को देखकर घबराते हुए पूछा। अंततः गॉड्स डोमेन केवल एक खेल था। यहाँ तक कि अगर कोई खिलाड़ी कमजोर स्थिति में प्रवेश करता है तो केवल उसके गुण घटेंगे। डेब्यू निश्चित रूप से किसी खिलाड़ी की मानसिक स्थिति को कमजोर नहीं करेगा। यह कुछ भी नहीं है।
मैं थक गया हूं, बस इतना ही, अथर्व ने जवाब दिया। मैं अभी आराम करने के लिए सिस्टम स्लीप मोड में प्रवेश करने जा रहा हूं। आप दोनों लूट का ख्याल रखें और एकवा के साथ वापस मिलें। याद रखना, कंठ में पीसना जारी रखो और कहीं मत जाना। बैटल मंकी कमांडर कोई साधारण सरदार नहीं था। यह व्हाइट फॉग कैनियन के अंदर पाया जाने वाला सरदार था, जो अन्य सरदारों से बहुत अलग था। शून्य कदमों के बिना भले ही फायर डांस और अन्य लोग इससे लड़ने के लिए हाथ मिला लें, उन्हें अनिवार्य रूप से भागना होगा। अगर अथर्व ने अपनी लड़ाई के दौरान शून्य कदमों का इस्तेमाल नहीं किया होता तो हार ही उसका एकमात्र परिणाम होता। अथर्व की मानसिक क्षमता लंबे समय से अपनी सीमा तक पहुंच चुकी थी। अब जबकि उसने फिर से शून्य कदमों का उपयोग किया था, वह उस सीमा को पार कर चुका था। किसी खिलाड़ी द्वारा अपनी मानसिक सीमा से अधिक कुछ भी अच्छा नहीं होगा। इसलिए मुख्य भगवान प्रणाली स्वचालित रूप से खिलाड़ी को स्लीप मोड में प्रवेश करने का सुझाव देते हुए एक आधिकारिक चेतावनी भेजती है। स्लीप मोड में खिलाड़ी अपनी मानसिक क्षमता को पुनः प्राप्त कर सकते हैं। वास्तव में यह बिल्कुल सोने जैसा ही था। स्लीप मोड में आराम करने के दौरान ही खिलाड़ी अधिक अच्छी तरह से ठीक हो सकते हैं। फायर डांस का निर्देश देने के बाद अथर्व ने स्लीप मोड में प्रवेश किया और आराम करने के लिए गेम से लॉग आउट हो गया। सिस्टर फायर डांस, क्या हुआ? फ्लाइंग डांस ने उत्सुकता से पूछा कि उसने आते ही अथर्व को लॉग ऑफ करते देखा। गिल्ड लीडर थक गया है और आराम करने के लिए चला गया है। चलो यहाँ बूंदों को ठीक करते हैं और कंठ में लौटते हैं, फायर डांस ने राहत की सांस लेते हुए कहा। आराम करने के लिए लॉग ऑफ फ्लाइंग डांस हैरान था, उसका दिमाग सवालों से छलनी हो गया। यह पहली बार था जब उन्होंने किसी खिलाड़ी को लड़ाई के कारण आराम करने के लिए लॉग आउट करने की आवश्यकता के बारे में सुना था। फ्लाइंग शैडो ने एक बार दस घंटे से अधिक समय तक लगातार पीसने की कोशिश की थी। हालांकि वह अपने प्रयास के बाद थक गया था, लेकिन कुछ खाना खाने के बाद वह ठीक हो गया और आराम करने के लिए होटल चला गया। अब अथर्व को वास्तव में लॉग ऑफ और आराम करने की जरूरत थी। हालांकि इस पर कुछ विचार करने के बाद फ्लाइंग शैडो को इस स्थिति के बारे में कुछ भी अजीब नहीं लगा। आखिरकार बैटल मंकी वार चीफ इतना शक्तिशाली राक्षस होने के बावजूद अथर्व ने उस रहस्यमयी चाल के साथ उसे अकेला कर दिया था। यह अविश्वसनीय था। इसलिए यह बिल्कुल भी अजीब नहीं था कि यह उनके गिल्ड लीडर पर इतना भारी पड़ेगा। इसके विपरीत यह बिल्कुल उचित था। यह बहुत अच्छा होगा अगर मैं उस चाल को सीख सकूं। फ्लाइंग डांस अभी भी मोहित था जब उसने अथर्व की लड़ाई के बारे में सोचा। लेकिन मुझे लगता है कि गिल्ड लीडर को मुझे इतना शक्तिशाली कदम सिखाने के लिए राजी करना बहुत मुश्किल होगा। नहीं, मैं हार नहीं सकता। जब तक मैं जीरो विंग में अधिक योगदान देता हूं, अगर मैं कहूं तो गिल्ड लीडर मुझे सिखाने के लिए सहमत हो सकता है। फ्लाइंग शैडो की जीरो विंग के प्रति निष्ठा एक बार फिर बढ़ गई। उन्होंने आंतरिक रूप से जीरो विंग में अपना सर्वस्व योगदान देने की प्रतिज्ञा की। बैटल मंकी वार चीफ की लूट को तेजी से इकट्ठा करने के बाद फायर डांस ने फ्लाइंग शैडो की चकित अभिव्यक्ति को देखा। इस नजारे को देखकर वह हंसने से खुद को रोक नहीं सकी और बोली, उड़ती परछाई, दिवास्वप्न देखना बंद करो। हम कंठ में वापस जा रहे हैं।
फायर डांस कमोबेश फ्लाइंग शैडो के विचारों को समझ सकता है। भगवान के डोमेन में एक निडर स्तर 25 सरदार का एकल खिलाड़ी निर्विवाद रूप से एक चमत्कार था। इसके अलावा अथर्व ने जिस रहस्यमय तकनीक का इस्तेमाल किया था, उसने भगवान के क्षेत्र में लड़ाई के सामान्य विचारों को तोड़ दिया था। इसलिए वह उसे रहस्यमय होने के लिए कैसे दोषी ठहरा सकती है? फ्लाइंग शैडो की तुलना में फायर डांस को लड़ाई का कहीं अधिक गहरा अनुभव था। वह वर्चुअल गेमिंग कैबिन का उपयोग करके गेम से जुड़ रही थी, ताकि वह वॉइड स्टेप्स की दुर्जेयता को स्पष्ट रूप से देख और महसूस कर सके। इस लड़ाई को देखने से उसे जो लाभ मिला, वह अन्य विशेषज्ञों की सौ से अधिक लड़ाइयों को देखने से प्राप्त लाभ से अधिक था। ओह, जब वह होश में आया तो फ्लाइंग शैडो ने तेजी से उसका पीछा किया। अथर्व के लॉग ऑफ करने के बाद जीरो विंग के सदस्यों ने कंठ में निवास किया। वे कंठ में राक्षसों को लुभाने और मारने के लिए कहीं और नहीं गए। व्हाइट फॉग कैनियन में राक्षस कई थे। इसके अलावा उनकी लूट समान रूप से भरपूर थी। कंठ जैसे रणनीतिक स्थान के साथ जीरो विंग के खिलाड़ियों को चिंता करने की कोई बात नहीं थी, भले ही उन्हें युद्ध बंदरों की सेना का सामना करना पड़े। अन्य जगहों पर पीसने की तुलना में यहाँ पर समतल करने की उनकी गति कई गुना तेज थी। इसके अलावा उन्होंने बहुत सारे उपकरण और विभिन्न सामग्री भी प्राप्त की। हालांकि जब जीरो विंग शांतिपूर्वक समतल हो गया तो व्हाइट रिवर सिटी ने हंगामे के साथ विस्फोट कर दिया था। व्हाइट फॉग कैनियन में एक महान भगवान की खोज के बाद सभी को विभिन्न गिल्डों के सफलतापूर्वक छापे मारने की खबर का बेसब्री से इंतजार था। हालांकि परिणाम पूरी तरह से अप्रत्याशित थे। इतने सारे स्तर 20 और उससे ऊपर के संभ्रांत खिलाड़ियों को भेजे जाने के बावजूद इससे पहले कि विभिन्न संघों को महान भगवान मिले, वे अपने आधे से अधिक खिलाड़ियों को खो चुके थे। अचानक व्हाइट फॉग कैनियन के बारे में सभी का नजरिया बदल गया था। कई खिलाड़ी जो मूल रूप से पीसने और स्तर बढ़ाने के लिए घाटी की ओर दौड़ने का इरादा रखते थे, उन्होंने इस रहस्योद्घाटन पर अपनी योजनाओं को खारिज कर दिया। हालांकि हालांकि कई लोगों ने व्हाइट फॉग कैनियन को छोड़ दिया था, लेकिन इसने उन्हें इस पर चर्चा करने से नहीं रोका। हालांकि व्हाइट रिवर सिटी के अधिकांश गिल्डों ने White Fog Canyon, Overwhelming Smile, Emperor's Light, Assassin's Alliance, Ouroboros और जीरो विंग को छोड़ दिया था। व्हाइट रिवर सिटी के शीर्ष पांच गिल्ड्स अभी भी व्हाइट फॉग कैनियन में आगे बढ़े हैं। अब भी सभी का अनुमान था कि इन पांच गिल्डों में से कौन सा महान भगवान को मारने वाला पहला होगा। इस समय व्हाइट रिवर सिटी के टेलीपोर्टेशन हॉल के अंदर टेलीपोर्टेशन सरणी चमकने लगी और छह आंकड़े अचानक प्रकट हुए। जैसे ही ये छक्के दिखाई दिए, उन्होंने तुरंत व्हाइट रिवर सिटी में खिलाड़ियों का ध्यान आकर्षित किया। इन छह लोगों के पास आश्चर्यजनक स्तर थे। उनमें से हर एक कम से कम 25 के स्तर का था। उनमें से एक 26 के स्तर तक भी पहुंच गया था। इस खिलाड़ी ने वास्तव में व्हाइट रिवर सिटी के सर्वोच्च स्तर के खिलाड़ी ब्लैकी को पीछे छोड़ दिया था। हालांकि यह सबसे चौंकाने वाला पहलू नहीं था। उन्होंने जो उपकरण पहने थे वे वास्तव में दूसरों को अचंभे में डाल देते थे। इन खिलाड़ियों ने जो उपकरण पहने थे उनसे वह चमक आ रही थी जो केवल एक फाइन गोल्ड उपकरण के पास होती है।
उनके पास मिक्स में डार्क गोल्ड इक्विपमेंट के कुछ टुकड़े भी थे। इस पार्टी का नेतृत्व करने वाले लेवल 26 गार्जियन नाइट ने डार्क गोल्ड इक्विपमेंट के पाँच पीस पहने थे। इस बीच उसकी पीठ पर लगी बोन शील्ड की गुणवत्ता समझ से परे थी। चौंकाने वाली बात यह है कि इस गार्जियन नाइट के पास 5600 एचपी से अधिक की राशि थी, जो कि पहले दर्जे के गिल्ड के चीफ एमटी तक भी नहीं पहुँची थी। फिर भी इनमें से किसी भी खिलाड़ी ने अपनी छाती पर गिल्ड प्रतीक नहीं पहना था। ज़ाहिर है, वे स्वतंत्र खिलाड़ी थे। यह आश्चर्यजनक था कि स्वतंत्र खिलाड़ियों ने ऐसे उपकरण हासिल कर लिए थे। बॉस, यहाँ के लोग अजीब हैं। वे सब हमें क्यों घूर रहे हैं? यह मेरे रोंगटे खड़े कर रहा है। देश के बम्पकिन्स हमारे उपकरण देखकर सिर्फ़ ईर्ष्या कर रहे हैं। आखिरकार यह जगह उतनी बुरी नहीं है। यहाँ औसत खिलाड़ी 18 या 19 के स्तर के आसपास हैं। यह हमारे मुकाबले थोड़ा ही कम है। ठीक है, काफ़ी। हम यहाँ आधिकारिक व्यवसाय पर हैं। पहले आसपास से उस एक प्रहार वाले असुर के बारे में जानकारी मांगो। अपने उद्देश्य के बाद छह की पार्टी टेलीपोर्टेशन हॉल से बाहर निकल गई। सड़क पर छह की इस पार्टी का सामना करने वाला कोई भी खिलाड़ी अनजाने में एक तरफ़ हट जाएगा और डर से दूर हो जाएगा। अप्रत्याशित रूप से अथर्व वर्चुअल गेमिंग कैबिन के अंदर एक दिन से अधिक समय तक सोया था। क्या चल रहा है? मैं इतनी देर तक क्यों सोया? अथर्व दंग रह गया। अथर्व के पास वर्चुअल गेमिंग कैबिन का उपयोग करने का कई वर्षों का अनुभव था और यह पहली बार नहीं था जब उन्होंने अपनी सीमा को पार किया। अतीत में वह लगभग आधा दर्जन घंटे ही सोया था। अब वह वास्तव में तीस घंटे से अधिक सोया था। यह पहली बार था जब अथर्व को ऐसी स्थिति का सामना करना पड़ा था। क्या? यहाँ तक कि न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन जो मुझे आधे महीने तक चलने वाला था, वह पहले ही बॉटम आउट हो चुका है। इससे पहले कि अथर्व स्थिति को समझ पाता, उसने अचानक वर्चुअल गेमिंग कैबिन को चेतावनी सुना, उसे सूचित किया कि केबिन की पोषक तत्व समाधान की आपूर्ति जल्दी से समाप्त हो रही थी। हालाँकि अथर्व को यकीन नहीं था कि क्या हुआ है। वर्चुअल गेमिंग कैबिन छोड़ने के बाद उन्होंने पहले से कहीं ज़्यादा बेहतर महसूस किया। यहाँ तक कि उनका शरीर भी शिथिल महसूस कर रहा था। अथर्व ने हल्के से व्यायाम किया, उसके सामने खाली हवा में कुछ दर्जन मुक्के फेंके। हर बार जब वह घूंसा मारता था तो वह अपनी मुट्ठियों को हवा में चुभते हुए महसूस कर सकता था। मेरा शरीर बहुत अधिक लचीला हो गया है। यहाँ तक कि मेरे मुक्कों की गति में भी काफ़ी सुधार हुआ है। ऐसा लगता है कि प्रशिक्षित करने का सबसे अच्छा तरीका संयम के साथ है। अथर्व अपने वर्कआउट के बाद तुरंत अपने शरीर की वर्तमान स्थिति बता सकते थे। पहले अथर्व ने लगातार शारीरिक तनाव बनाए रखते हुए लगातार प्रशिक्षण लिया था। समय के साथ वह थक जाएगा। यहाँ तक कि जब उन्होंने पोषक तरल पदार्थ पिया, तब भी प्रभाव सीमित था और कभी भी उनकी थकावट को पूरी तरह से दूर नहीं कर पाएगा। तीस घंटे से अधिक के आराम के बाद वह पूरी तरह से आराम कर चुका था। नतीजतन वह अब अपनी असली ताकत दिखा सकता था। हालाँकि उनके शरीर में सुधार नहीं हुआ था, लेकिन अब वे पहले से अधिक लचीले हो गए थे।
यह कुछ ऐसा था जो अथर्व हमेशा से चाहता था। इतनी देर तक सोने के बाद मुझे आश्चर्य होता है कि व्हाइट फॉग कैनियन में कुछ हुआ है या नहीं। उम्मीद है एक्वा टीम को जोखिम में नहीं डालेगा और घाटी में आगे बढ़ेगा। अथर्व की खुशी के संक्षिप्त क्षण के बाद उसका दिमाग अचानक व्हाइट फॉग कैनियन में खतरों की ओर चला गया और उसे चिंता होने लगी। व्हाइट फॉग कैनियन में दो क्षेत्र शामिल थे, बाहरी और आंतरिक क्षेत्र। बाहरी क्षेत्र में युद्ध के बंदर सहनीय थे और केवल कुछ जाल और वर्जित क्षेत्र थे। हालाँकि आंतरिक क्षेत्र में प्रवेश करने के बाद न केवल वहाँ के सभी राक्षस 25 और उससे ऊपर के स्तर पर थे, बल्कि अधिकांश राक्षस भी विशेष संभ्रांत थे। आंतरिक क्षेत्र में खतरा घाटी के किनारों से कई गुना अधिक था। केवल जीरो विंग के 500 सदस्यों के साथ, भले ही उनके बीच में कुछ दर्जन टियर एक खिलाड़ी हों, उन्हें भयानक नुकसान उठाना चाहिए अगर वे आंतरिक घाटी में उद्यम करते हैं। जीरो विंग के ज्यादातर विशेषज्ञ 500 की टीम में थे। अगर वे मर जाते तो इसका खामियाजा जीरो विंग को भुगतना पड़ता। संभावनाओं के बारे में चिंतित अथर्व ने जल्दी से टेकआउट का आदेश दिया। उसी समय उन्होंने गेम स्टोर से भी संपर्क किया और न्यूट्रिएंट सॉल्यूशंस का एक बड़ा बैच खरीदा। उसने अपने केबिन में न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन को लगभग समाप्त कर दिया था और हालाँकि वह इसके बिना गेमिंग कैबिन का उपयोग कर सकता था, न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन कुछ स्थितियों का मुकाबला करने के लिए था। यदि उसने समाधान की भरपाई नहीं की तो क्या उसे फिर से अपनी मानसिक सीमा से अधिक होना चाहिए? उसका शरीर इस समय की तरह अपनी चरम स्थिति में नहीं आएगा। थोड़े आराम के बाद अथर्व एक बार फिर भगवान के क्षेत्र में प्रवेश करने के लिए तैयार थे। हालाँकि अचानक उसकी क्वांटम घड़ी बस उठी। कॉलर आईडी को देखते हुए अथर्व ने पाया कि यह बिग डिपर ट्रेनिंग सेंटर का मैनेजर जियो था। वह अचानक मुझसे संपर्क क्यों कर रहा है? अथर्व ने याद किया कि बिग डिपर के साथ सहयोग के मामले में प्रबंधक जियो ने कहा कि निर्णय लेने से पहले उन्हें अपने वरिष्ठों के साथ आगे चर्चा करने की आवश्यकता है। अंत में उनके बोलने के चार दिन बीत चुके थे। मैनेजर जियो ने उनसे संपर्क नहीं किया था। यह मानते हुए कि वार्ता विफल हो गई थी, अथर्व ने बिग डिपर के साथ सहयोग करने की धारणा छोड़ दी। इसके अलावा अथर्व अपने लिगेसी ट्रायल में व्यस्त थे, इसलिए वो इस मामले को पूरी तरह से भूल गए थे। कॉलर आईडी देखने के बाद ही अथर्व को याद आया। मूल रूप से अथर्व ने अपना प्रशिक्षण केंद्र शुरू करने की तैयारी कर ली थी। किसी भी मामले में उसके पास जेंटल स्नो से 30 मिलियन क्रेडिट थे, इसलिए उसके पास अपने दम पर एक शुरुआत करने के लिए धन था। एक पल के बाद उसने कॉल का जवाब दिया। हालाँकि प्रबंधक जियो की उपस्थिति को देखकर उन्हें पूछना पड़ा, प्रबंधक जियो, आपको क्या हुआ है? अपनी क्वांटम घड़ी द्वारा प्रदर्शित छवि में मैनेजर जियो थके हुए लग रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे वह आदमी कई दिनों से सोया नहीं था। यहाँ तक कि उसकी आँखों के नीचे काले घेरे भी बन गए थे। मैनेजर जियो एक मार्शल आर्टिस्ट थे, इसलिए उनकी काया एक सामान्य व्यक्ति से बहुत दूर थी। उन्हें पोषक द्रव्यों का भी लाभ मिला। भले ही मैनेजर जियो कुछ रातों के लिए रुका हो, उसे इस दयनीय स्थिति में नहीं दिखना चाहिए। हाँ हाँ हाँ, यह कुछ भी नहीं है, यह कुछ भी नहीं है, मैनेजर जियो हंसे। मास्टर अथर्व, हमारी पिछली चर्चा के बारे में मैंने अपने बड़े भाई को स्थिति की सूचना दी है। मेरे बड़े भाई ने विशेष रूप से इस उद्देश्य के लिए निदेशकों की बैठक आयोजित की। संक्षेप में, हम आपकी शर्तों से सहमत हैं। हालाँकि हमारी अपनी एक शर्त है।
एक शर्त, अथर्व ने हंसते हुए कहा, क्या शर्त है? हालांकि अथर्व शारीरिक रूप से केवल 22 साल का था, वह मानसिक रूप से 30 से अधिक का था। उसने पहले भी कई बातचीत का अनुभव किया था, इसलिए वह तुरंत बता सकता था कि मैनेजर जियो कुछ छिपा रहा है। वर्तमान में गॉड्स डोमेन की लोकप्रियता में विस्फोट हो गया था। लोगों की बढ़ती संख्या भगवान के डोमेन में लड़ाई की आदी हो गई थी और कई लोगों ने वास्तविक जीवन में लड़ाई में रुचि खो दी थी। स्वाभाविक रूप से यह प्रशिक्षण केंद्रों और डोज जैसे स्थानों को प्रभावित करेगा। मैनेजर जियो की उपस्थिति के आधार पर अथर्व इसके बारे में निश्चित था। बिग डिपर ट्रेनिंग सेंटर का कारोबार तेजी से गिर रहा था, यहां तक कि बिग डिपर में सत्ता में बैठे लोग भी कांपने लगे थे। इसलिए उन्हें किसी ऐसे व्यक्ति की आवश्यकता थी जो बिग डिपर को पुनर्जीवित कर सके। हालांकि लड़ाई की प्रतियोगिताएं कम लोकप्रिय हो रही थीं, फिर भी उनके लिए एक बाजार था। केवल प्रथम श्रेणी की सुविधाओं के अलावा बिग डिपर के पास देने के लिए और कुछ नहीं था। जिन हाई सिटी के चैंपियन सेनानी चेन वू द्वारा नियंत्रित डोजो की तुलना में बिग डिपर ट्रेनिंग सेंटर काफी कमतर था। यदि उनके पास प्रशिक्षण केंद्र का नेतृत्व करने के लिए एक मार्शल आर्ट मास्टर होता जो उन्हें अपने लिए एक नाम बनाने में मदद करता और एक लड़ाकू प्रशिक्षक के रूप में कार्य करता, तो वे अपने वर्तमान पतन से खुद को बचा सकते थे। आखिरकार गॉड्स डोमेन में प्रदर्शित युद्ध तकनीकें अधिकांशतः वास्तविक जीवन में पाई जाने वाली युद्ध तकनीकों का विकास थीं। एक प्रसिद्ध सेनानी के खिलाफ प्रतिस्पर्धा करने के लिए मास्टर अथर्व की आवश्यकता है। जब तक मास्टर अथर्व जीतते हैं, हमें आपके द्वारा पहले बताई गई सभी शर्तों से सहमत होने में कोई समस्या नहीं है, मैनेजर जियो ने समझाया। क्या मैं इस पर आपके विचार जान सकता हूं? यहां तक कि एक मूर्ख भी बता सकता है कि बिग डिपर के बड़े शॉट अथर्व की ताकत का परीक्षण करना चाहते थे और साथ ही बिग डिपर की प्रतिष्ठा को बढ़ाते थे। इस बीच प्रशिक्षण केंद्र के लिए प्रसिद्धि पाने के लिए अथर्व का इरादा प्रतिद्वंद्वी निश्चित रूप से शक्तिशाली होगा। ठीक है, लेकिन मेरी एक और शर्त है, अथर्व ने उत्तर दिया। मास्टर अथर्व, कृपया पीछे न हटें, मैनेजर जियो ने अथर्व का जवाब सुनकर उत्साह से कहा। अगर मैं जीतता हूं तो मुझे पांच वर्चुअल गेमिंग कैबिन और पंद्रह एस रैंक पोषक तत्व चाहिए। अथर्व ने एस रैंक पोषक तरल पदार्थ का लालच किया। यह एक ऐसी चीज थी जिसे वह पैसे होने पर भी नहीं खरीद सकता था। वर्चुअल गेमिंग कैबिन इसी तरह उच्च मांग में थे। वर्तमान में जीरो विंग की कार्यशाला अभी भी अपने विकास के चरण में थी। यदि वह कार्यशाला में शीघ्र सुधार करना चाहता था तो उसे बड़ी संख्या में विशेषज्ञों की आवश्यकता थी। हालांकि गॉड्स डोमेन के सामान्य विशेषज्ञ ऐसा नहीं करेंगे। उन्हें शीर्ष स्तरीय विशेषज्ञों की जरूरत थी। वर्चुअल गेमिंग हेलमेट के 90 परसेंट सिंक रेट के साथ शीर्ष स्तरीय विशेषज्ञ का पोषण करना असंभव था। हालांकि इस दिन तक जीरो विंग में केवल पांच वर्चुअल गेमिंग कैबिन थे। खुद के लिए समर्पित फायर डांस और ब्लैकी को नजरअंदाज करते हुए कार्यशाला के अन्य मुख्य सदस्यों के लिए केवल दो केबिन उपलब्ध थे। यदि वह एक और पांच वर्चुअल गेमिंग कैबिन प्राप्त कर सकता है, हालांकि प्रत्येक मुख्य सदस्य के पास अपना निजी केबिन नहीं हो सकता है, तो घूर्णन का उपयोग पर्याप्त होना चाहिए। अथर्व के अनुरोध को सुनकर मैनेजर जियो को लगा। एस रैंक पोषक तरल पदार्थ की पंद्रह बोतलें। बिग डिपर के कनेक्शन के साथ वे मुश्किल से इतने सारे कनेक्शन प्राप्त कर सके। जहां तक पांच आभासी गेमिंग केबिनों की बात है, उस छोर पर भी कोई समस्या नहीं थी। हालांकि ये आइटम एक साथ लगभग 30 मिलियन क्रेडिट के लायक थे।
यहाँ तक कि बिग डिपर जैसे सफल निगम के लिए भी यह कोई छोटी रकम नहीं थी। आमतौर पर वे अथर्व के अनुरोध को स्वीकार कर सकते थे। अब हालांकि सप्तऋषि का व्यवसाय बहुत अच्छा नहीं चल रहा था। अच्छा नहीं, अथर्व ने कहा, यदि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो मैं केवल कहीं और देख सकता हूं। उनकी मांगे विशेष रूप से असाधारण नहीं थीं। आखिरकार जब तक वह मैच जीतता, बिग डिपर उनके मुनाफे को दोगुना कर देता। इसके अलावा 30 मिलियन क्रेडिट बिग डिपर के लिए अतिरिक्त बदलाव थे। यदि वे इतनी कम कीमत चुकाने को तैयार नहीं थे तो अथर्व अपना प्रशिक्षण केंद्र भी शुरू कर सकते थे।